Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग है, अ, क्योंकि हमको लगता है कि इस टॉपिक पे बात नहीं होती है या IT के प्रोफेसर नहीं पूछते होंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो आज मैं एएम और GM का कंसेप्ट बताने वाला हूँ, आइगन वैल्यूज़ का, कि एएम और GM क्या होता है आइगन वैल्यूज़ का, वो बताने वाला हूँ। पहले मैं क्वेश्चन दिखाऊंगा कि क्या-क्या पूछे जाते हैं लगभग, उसके बाद फिर मैं टॉपिक को पढ़ाऊंगा। और आज, अ, डायगोनलाइजेबल जो होता है, डायगोनल जो होता है, तो डायगोनलाइज, Diagonalization जो होता है वो कौन-कौन से मैट्रिक्स में पॉसिबल है और कौन से मैट्रिक्स में पॉसिबल नहीं है, ये हम बात करने वाले हैं। ठीक है, वो टर्मोलॉजी ऐसा रहता है कि डायगोनलाइजेबल या Diagonalization किस किस में पॉसिबल है। ठीक है, तो थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन जो है थोड़ा बड़ा है। ठीक है, तो देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, आप समझिएगा इस बात को कि बड़ा अच्छा, अ, ही टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं। थोड़ा रिसर्च करना पड़ा मेरे को, चार पाँच दिन इस पे काम करना पड़ा, बट आपको एकदम क्लियर कट होगा और चीज़ें कनेक्टेड होगी जितना भी हम तक पढ़े। तो पहले मैं क्या दिखाना चाहता हूँ आपको, पहले मैं आपको पढ़ाने से पहले ये दिखाना चाहता हूँ कि देखिए ये क्वेश्चन पर आज हम सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को। ये 2017 में क्वेश्चन पूछा था और पूछा था कि आइगन वैल्यू की मल्टीप्लिसिटी क्या होता है आपके पास और इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स कितने होते हैं, ऐसा करके क्वेश्चन था 2017 में। ये हम डील करेंगे, लेकिन पहले समझेंगे। आ, ये किसी मैट्रिक्स को डायगोनलाइज आपके पास कब बोलते हैं, उसके लिए क्वेश्चन था न-, 2001 में, एमएसक्यू क्वेश्चन था। 2004 के पहले भी एमएसक्यू क्वेश्चन रहते थे। ठीक है, ये बहुत पुराना क्वेश्चन 2001 का क्वेश्चन है। और अगर मैं नेक्स्ट बात करूं तो ये 1992 आपके पास एक क्वेश्चन था कि एक मैट्रिक्स दी है आपके पास, फिर बोला है कि इसके आइगन वेक्टर्स ये है, इसका इन्वर्स ये आपके पास नहीं हो सकता, या रिपीटेड आइगन वैल्यूज है, या फिर से डायगोनलाइज, डायगोनलाइज्ड इसकी बात की गई है। तो ये कंसेप्ट समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर 2023 का ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 2023 का दो मैट्रिक्स दिया था और बोला था बताओ कि दोनों ही डायगोनलाइज, डायगोनलाइजेबल है या नहीं है, या कोई एक है और कोई एक नहीं है, ऐसा करके क्वेश्चन पूछा था। तो ये कंसेप्ट है जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये पता होना चाहिए आपको। ठीक है, तो मैं पहले क्वेश्चन जस्ट दिखा दे रहा हूं आपके पास कि अगर आपको सच में ना पता हो, ये पूरा का पूरा कंसेप्ट कनेक्टेड कंसेप्ट है, अगर ये ना पता हो तो फिर आप उतने अच्छे तरीके से आंसर कभी दे ही नहीं पाएंगे। ठीक है, तो फिर मेरी पूरी बातों को ध्यान से सुनिएगा। तो पहले मैं क्वेश्चन दिखाया आपको कि क्वेश्चन आते हैं, ऐसा नहीं कि अपन ऐसे ही टॉपिक पढ़ ले रहे हैं। और कभी-कभी जो एक क्वेश्चन होता है वो मैटर करता है। दो नंबर का एक क्वेश्चन आ गया और आप इतना पढ़े थे, उसके बाद वो क्वेश्चन आपसे बना नहीं, कोई दूसरा व्यक्ति बना लिया, तो बहुत रैंक का डिफरेंस हो जाता है, लोग बहुत ज़्यादा लीड ले लेते हैं। इसलिए आपको सब बेहतरीन तरीके से आना चाहिए। ठीक है, <coughs> अब देखते हैं, अब आज का हमारा टॉपिक चालू होता है कि एएम ऑफ आइगन वैल्यूज क्या होता है, that means the algebraic multiplicity क्या होता है आपके पास आइगन वैल्यूज का, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं।
AM of eigen value, ये बहुत ही सिंपल बात है कि AM of eigen values क्या होता है, कोई भी एक आइगन वैल्यू जितने टाइम्स रिपीट करता है वो उसका AM होता है। लिखा गया है कि एक eigen value lambda square matrix में order n is repeated m times, then the number m is called the algebraic multiplicity of eigen value lambda. इसका मतलब जो AM होता है आइगन वैल्यूज का, कोई आइगन वैल्यूज कितने बार रिपीटेड है वो होता है आपके पास। जैसे ये AM of eigen value 2 जो है, ये देखो आपके पास 2002 है, इसका आइगन वैल्यूज क्या क्या है सर, टू कॉमा टू, और ये जो लैम्डा इक्वल जो 2 है वो कितने बार रिपीट कर रहा है, दो बार, तो AM of eigen value 2 is 2 है, AM of eigen value 2 is 2 है। और सिंपली अगर मैं जो AM बोल रहा हूँ आपके पास, इसको मैं सिंपली मल्टीप्लिसिटी भी बोल सकता हूँ। इवन मैं ये भी बोल सकता था कि multiplicity, multiplicity of eigen value lambda equal to 2 is 2, मतलब कोई आइगन वैल्यूज कितने बार आपके पास रिपीटेड है वो है। इसको और आराम से समझने की कोशिश करते हैं, एकदम आराम से देखते हैं हम लोग, सिंपल बातें हैं। सपोज करो एक मैट्रिक्स ए है, अब आपके पास ये 1 0 0 0 2 0 0 0 3। अब आपको पता है कि ये तो एक डायगोनल मैट्रिक्स है, इसके अगर मैं आइगन वैल्यूज की बात करूं तो पता है आपको, क्योंकि हम आइगन वैल्यूज पढ़ चुके हैं सर, 1 कॉमा 2 कॉमा 3 है, सब डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है। इस टाइप के आइगन वैल्यूज को हम क्या बोलते हैं, distinct eigen value, distinct eigen value. ठीक, ये बात तो हमको पता है, डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू। अगर मैं बोलूं कि सर इसका मल्टीप्लिसिटी या AM एल्जेब्रिक मल्टीप्लिसिटी एक ही बात है। अगर मैं बोलूं कि AM of lambda equal to 1 is 1 sir, बिल्कुल ये सही है। अगर मैं बोलूं कि sir AM of lambda equal to 2 is AM of lambda equal to 3 is, तो आप ध्यान से अगर आप देखोगे तो सबको पता है कि सब 1 है, जो मल्टीप्लिसिटी है सबका 1 है, चाहे लैम्डा इक्वल टू 1 की बात हो, चाहे लैम्डा इक्वल टू 2 की बात हो, चाहे लैम्डा इक्वल टू 3 की बात हो, जो डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज रहते हैं उन सबका AM जो होता है 1 होता है। It's very simple sir, ये तो बहुत ही आसान हो गया, समझना है, कंसेप्ट को समझना है। तो AM जो है ये तो बहुत ही आसान सी बात हो गई। हाँ बिल्कुल एकदम आसान सी बात हो गई, AM में कोई इशू नहीं है। इसका मतलब है कि अगर मैं बोल दूं कि देखो यार आपके पास एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स ले ली मैं 1 0 0 1, ये पता है आपके पास इसका आइगन वैल्यूज क्या होगा सर, 1 कॉमा 1 सर, ये 1 कॉमा 1 सर। तो अगर मैं बोलूँ कि AM कितना होगा, AM of lambda equal to 1, eigen value 1 का AM कितना होगा सर, 2 सर, बिल्कुल। अगर एग्जांपल ले लूँ मैं कि सर एक मैट्रिक्स ए है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स ले लिया 1 0 0 0 1 0 0 0 1, पता है आपके पास आइगन वैल्यूज क्या है sir? Eigen values sir repeated है सर, जैसे ऊपर रिपीटेड था, तीन बार रिपीट करेगा सर वन, तो ए एम कितना होगा वन का? A M of lambda equal to one. Eigen value one का एल्जेब्रिक मल्टीप्लिसिटी कितना होगा सर? थ्री होगा सर। हम यही बोल रहे हैं जितने बार रिपीट करेगा, अगर रिपीटेड नहीं तो सबका वन है, अगर रिपीट दो बार कर रहा है तो टू है, और अगर सर रिपीट तीन बार कर रहा है तो तीन है। ये, ये हमको क्लियर रहना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि सपोज करो एक मैट्रिक्स ए है, एक रैंडम मैट्रिक्स है जो नहीं बताया मैं, एक रैंडम मैट्रिक्स ए है, ये थ्री क्रॉस थ्री का आपके पास मैट्रिक्स है और इसकी आइगन वैल्यूज है आपके पास, इसकी आइगन वैल्यूज है आपके पास minus four comma minus four comma six. ये तो अगर मैं बोलूँ कि आपके पास दो ही पॉसिबिलिटी ए एम बात करने की, A M of lambda equal to minus four, minus four जो है उसका ए एम कितना है, बोले टू है सर, दो बार रिपीट कर रहा है, ठीक है, और सिक्स, सिक्स तो सर एक ही बार है ना, तो A M of lambda equal to six is one sir, it's very simple, yes sir. तो ए एम तो बहुत आसान बात हो गई, अलजेब्रिक जो मल्टीप्लिसिटी होता है वो तो सर बहुत ही आसान सी बात है सर, इसको तो कभी भी बताया जा सकता था, लेकिन आज आप बता रहे हो वो भी लास्ट क्लास में, समझने की कोशिश करते हैं कि आज हम बात कर रहे हैं इसकी, इसके पहले बात नहीं की। तो ये तो बहुत आसान सी बात है कि जितने बार सर आइगन वैल्यूज आ रहा है रिपीट कर रहा है, तो जितने बार रिपीट कर रहा है नहीं कर रहा तो वन होगा, रिपीट दो बार कर रहा है तो दो होगा, रिपीट तीन बार कर रहा है तो तीन होगा, इट्स ओके फाइन। अब आपके पास एक GM होता है, इधर ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी आइगन वैल्यू का, जैसे एएम होता है वैसे GM होता है। अब GM में क्या है, GM में ये है कि if the number p is the number of linearly independent eigen vectors of matrix A of order n corresponding to the eigen value lambda, then p is called the GM of lambda, it is given by. तो मैं बता देता हूं डायरेक्ट, ये तो लिखा हुआ है, मैं बोल देता हूं कि GM क्या होता है, number of independent eigen vectors corresponding to given eigen value. किसी एक आइगन वैल्यू के करस्पॉन्डिंग जितने इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होते हैं वो उसका GM होता है। और GM को क्या बोल रहे हैं हम, number of independent eigen vectors. Total number of independent eigen vectors नहीं, करस्पॉन्डिंग जो लैम्डा की जो वैल्यू होती है, आइगन वैल्यूज, एक आइगन जो भी एक आइगन वैल्यूज है उसके करस्पॉन्डिंग जितने भी आपके पास इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स है उसको हम बोलते हैं ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी GM। ठीक है सर। अब आपके पास क्या होता है कि सर अगर मेरे को बताइए कि अगर eigen values one comma two comma three है तो GM कितना होगा। अगर एक एक आपके पास डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू, तो आपको पता है डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू क्या क्रिएट करते हैं sir, distinct eigen value sir create करते हैं इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर सर। अगर लैम्डा इक्वल टू वन टू थ्री है, इसका मतलब है there are three distinct eigen values, तो उसके सबके करस्पॉन्डिंग एक एक आइगन वेक्टर्स होगा, तो जितने आइगन वैल्यूज है उतने ही आइगन वेक्टर्स हो जाएगा, इतनी बात हमको पता है। लेकिन जब रिपीटेड होते तो ये कंसेप्ट बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जब तक ये डिस्टिंक्ट हो गया, मतलब इसका मतलब ये हो गया कि अगर मैं आपको बोल दूं कि देखो यार एक मेरे पास एक मैट्रिक्स है, ये ध्यान से देखते जाना, one zero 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 two zero और जीरो जीरो थ्री, ये इतना आपके पास है, ठीक है सर। अगर मैं बोल दूं कि यार लैम्डा की वैल्यू तो तीन है, one comma two comma three, हाँ ये one comma two comma three इतना ही है, यस सर इतना ही है। अब अगर मैं बोल दूं कि देखो lambda equal to one comma two comma three है तो ए एम तो वन ही होगा, चाहे किसी भी आइगन वैल्यूज की बात कर लो, ए एम तो वन ही होगा, ए एम में तो कोई इशू नहीं है। तो ए एम सिर्फ ए एम इक्वल टू वन लिख दूं तो भी कोई इशू नहीं है, क्योंकि सर ये तो बताया नहीं सर किसका, अरे सभी तो है ना यार वन टू थ्री, तो ए एम के तो कोई इशू नहीं है। जब मैं GM की बात कर रहा हूं तो मैं बोल रहा हूं कि यार जितनी आइगन वैल्यूज होगी, अगर डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज होती है तो डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू हमेशा क्रिएट करता है इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर। इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी एक लैम्डा इक्वल टू वन के लिए एक इंडिपेंडेंट आइगन, एक आइगन वेक्टर्स होगा, लैम्डा इक्वल टू टू के लिए एक आपके पास आइगन वेक्टर होगा। इसका मतलब है कि लैम्डा इक्वल टू वन के करस्पॉन्डिंग वन आइगन वेक्टर होगा। Yes sir, lambda equal to two के करस्पॉन्डिंग वन आइगन वेक्टर होगा। डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू सब आपके पास, और ये जो आइगन वेक्टर्स होगा वो इंडिपेंडेंट होंगे क्योंकि डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है। Is the one eigen vector. Eigen vector जब मैं पढ़ा रहा था तब मैं बात भी किया, तो ये आपके पास सब इंडिपेंडेंट, ये सब इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होंगे, इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स, ये independent eigen vector this one. तो सर अगर मैं बोलूं कि सर GM कितना है, तो GM जो होगा, GM की वैल्यू कितनी होगी, तो GM का मतलब ये तीन नहीं होगा कि एक दो तीन, नहीं, GM होता है करस्पॉन्डिंग। तो GM अगर मैं बोलूं कि GM of lambda equal to one is, मतलब geometric multiplicity of eigen value one is one ही होगा, एक ही इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होगा। अगर मैं बोलूं कि GM of lambda equal to two is one ही होगा। जब डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू होते हैं तो नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट आइगन जो वेक्टर्स होते हैं वो करस्पॉन्डिंग टू आइगन वैल्यू वो हमेशा वन ही होते हैं। तो GM आपके पास वन है। इसका मतलब है इस एग्जांपल में, इस एग्जांपल में किसी भी आइगन वैल्यूज को ले लिया जाए, AM equal to GM है। इस एग्जांपल में किसी भी एक आइगन वैल्यूज को ले लिया जाए, क्योंकि डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है तो डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू में कोई इशू ही नहीं होता है। धीरे धीरे बात करेंगे, आप समझने की कोशिश करना, जैसे जैसे मैं आगे बढ़ते जाऊंगा चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर होती जाएगी। तो इसका मतलब ये हो गया कि सर इस एग्जाम्पल में आप ये बोलना चाहते हो कि यहाँ पे A M equal to G M, हाँ सर किस आइगन वैल्यूज के लिए, किसी भी any eigen value, any eigen value आपके पास एक ही आइगन वैल्यू से आपके पास है, सब डिस्टिंक्ट है और सबके करस्पॉन्डिंग एक एक इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होगा। तो A M equal to G M इस मैट्रिक्स के लिए, यस। अच्छा, कंसेप्ट ये जब, जब अच्छा होना चालू हो जाता है जब हम बात करना चालू करते हैं कि सर ये जब रिपीटेड होंगे, जब तक डिस्टिंक्ट रहते हैं कुछ भी बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करते, लेकिन जब ये रिपीटेड होते हैं तो बड़ा इंटरेस्टिंग है।
अब होता क्या है कि अब आपको एक कंसेप्ट दे दिया गया है कि आपके पास अगर आपको फाइंड आउट करना है और जब रिपीटेड होंगे तो फिर आपको जाके देखना पड़ेगा कि कितने आइगन वेक्टर्स मेरे इंडिपेंडेंट बन रहे हैं। जब रिपीटेड होगा कितने इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स बन रहे हैं जो रिपीटेड होगा। तो आज की क्लास को ध्यान से जो जो मैं बोलते जा रहा हूं आगे बढ़ते जाइएगा। अब क्या हो गया कि GM फाइंड आउट करने के लिए एक आपको रिजल्ट दे दिया गया कि any case, in any case, चाहे वो रिपीटेड हो चाहे डिस्टिंक्ट हो, आपको बोला गया कि जो GM आप कैलकुलेट करते हो, ये GM, GM को P बोला गया है कि P की वैल्यू n माइनस आर होगी। अब n क्या है, नंबर ऑफ वेरिएबल्स, वही एक स्क्वायर मैट्रिक्स है n क्रॉस n का, तो नंबर ऑफ वेरिएबल्स तो n हो गया। और r क्या हो गया, r है rank of a minus lambda i, ये रैंक है, रो मतलब rank a minus lambda i, a minus lambda i का जो रैंक होगा और नंबर ऑफ वेरिएबल उसमें से जैसे माइनस करोगे तो ये GM निकलेगा, और GM मतलब independent eigen vectors corresponding to for a given eigen value. ये इस रिजल्ट से आप कभी भी फाइंड आउट कर सकते हो कि किस इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स कितने होंगे करस्पॉन्डिंग टू आइगन वैल्यूज। तो ये जो रिजल्ट है is very very important result. अगर ये आपके पास ना हो, ये अगर आपके पास ना हो तो फिर आपको एनालिसिस करना पड़ेगा। जब तक टू क्रॉस टू मैट्रिक्स होता है तब तक तो इशू नहीं होता है, लेकिन जैसे जैसे मैट्रिक्स का ऑर्डर बढ़ते जाता है और रूट्स बढ़ते जाते हैं तब बड़ा इंटरेस्टिंग होते जाता है। तो दिखाता हूं मैं सब आपको, ये, ये GM, तो P that means the GM number of independent, number of linearly independent eigen vectors. मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं कि total number of eigen vectors की बात नहीं चल रही है, करस्पॉन्डिंग टू आइगन वैल्यूज कितने आइगन वेक्टर्स होंगे। और सर सब जब सर सब डिस्टिंक्ट होते हैं तब कितना होता है, हर एक आइगन वैल्यू का एक आइगन वेक्टर्स। ये तो बड़ी सिंपल सी बात है। ओके ठीक है, अब ये आपके पास कैलकुलेशन के लिए दे दिया गया, is very very important result. और भी आपको धीरे धीरे जैसे मैं आगे बढ़ूंगा आपको क्लियर होगा। सपोज करो एक एग्जांपल है one zero minus one one, ये लिया मैं फॉर एग्जांपल। अब मैं बोल रहा हूँ कि यार देखो one zero minus one one है और आइगन वैल्यूज आपके पास कितना होगा, बोले तो सर आइगन वैल्यूज सर कितना होगा, तो आपको दिख गया आइगन वैल्यूज सर क्या होगा, इसका इक्वेशंस क्या होगा, लैम्डा स्क्वायर माइनस ट्रेस कितना है टू सर, तो टू लैम्डा, और डिटर्मिनेंट कितना है वन सर, तो वन आ गया। क्या हो गया equation sir, lambda minus one का होल स्क्वायर, तो लैम्डा माइनस वन का होल स्क्वायर करेंगे तो आइगन वैल्यूज कितना आएगा सर, ये आएगा। इसलिए लिख दिया अपन one one, is very simple, but दस सेकेंड ही लगता इसको देखने के बाद आइगन वैल्यूज की बात करना, इक्वेशन लिखना, देखना और दो आइगन वैल्यूज। लेकिन ये तो आइगन वैल्यूज रिपीटेड है, तो अगर मैं बोलूं कि देखो मेरे पास ये है और आइगन वैल्यूज आप बोल रहे हैं कि रिपीटेड है, इसका एएम कितना है, बोले सर एएम टू है sir, eigen value lambda equal to one के लिए एएम जो है वो टू है, ठीक है, मल्टीप्लिसिटी जो है वो टू है लैम्डा इक्वल टू वन के लिए क्योंकि रिपीटेड है। अब मैं बोल रहा हूं कि सर मेरे को अब लैम्डा इक्वल टू वन के लिए मेरे को number of independent eigen vectors find out करना है। ध्यान देखना आप, मेरे को क्या करना है, मेरे को फाइंड आउट करना है कि number of independent linearly independent eigen vector, Number of linearly independent eigen vector for lambda equal to one is, ये जो होता है इसी को आप GM बोलते हो, ये आपको फाइंड आउट करना है। अब लैम्डा इक्वल टू वन के लिए मेरे को अगर आइगन वेक्टर्स फाइंड आउट करना है तो पहले जो हमारा थॉट प्रोसेस है, basic thought process, sir basic thought process क्या है? The basic thought process जो हम पढ़ के आ चुके हैं आइगन वेक्टर के बारे में, बेसिक थॉट प्रोसेस क्या होगा। अब अगर मैं बेसिक थॉट प्रोसेस की बात करूं कि बेसिक थॉट प्रोसेस क्या होगा, बोले सर आइगन वेक्टर्स मेरे को फाइंड आउट करना है। आइगन वेक्टर्स फाइंड आउट करने के लिए सर आप तो बता के रखे सर कि A X equal to lambda X put कर दिया करो, या फिर आप ये भी बोलते हो कि दुनिया A minus lambda I into X equal to zero लिखते हैं, दोनों एक ही बात है, बोथ आर सेम। तो अगर A X equal to lambda X है और ए की वैल्यू मेरे पास ये है, ए की वैल्यू कितना है मेरे पास sir one zero one zero minus one one, ये है ए, ठीक है सर। और लैम्डा की वैल्यू कितना है, लैम्डा इक्वल टू वन है सर। अब देखिएगा ध्यान से, अगर मैं A X equal to lambda X बोल दे रहा हूँ, ए एक्स इक्वल टू तो one zero minus one one और ये एक्स वाई हो गया, ये ए एक्स हो गया और लैम्डा इक्वल टू वन है। जब लैम्डा इक्वल टू वन put करूंगा तो एक्स वाई आ जाएगा। तो A X equal to lambda X है बिकॉज लैम्डा वन है। इक्वेशंस क्या आ रहा है sir, one into zero zero into Y, तो एक्स इक्वल टू एक्स आ गया। ये सही है लेकिन इसका कोई यूज नहीं है क्योंकि एनी वैल्यू ऑफ एक्स हो सकता है। दूसरा वैल्यू क्या आ रहा है sir, minus X plus Y equal to Y. ऐसा करने से क्या हुआ, वाई कैंसिल आउट हो गया और एक्स की वैल्यू जीरो आ गई। ये मतलब हुआ, इसका मतलब है कि एक्स इक्वल टू जीरो, इसका मतलब क्या हुआ पता आपके पास, एक्स इक्वल टू जीरो और वाई एनी वैल्यू। जब आप एनी वैल्यू बोलते हो तो के लिख देते हो, चलो यार कुछ भी लिख लो करके, तो वाई इक्वल टू के लिख दिए, ये एक्स जीरो है, ये फाइनल है। इसका मतलब है कि लैम्डा इक्वल टू वन के लिए आपके पास क्या आ गया, तो आप बोल सकते हो कि सर आइगन वेक्टर जो आ गया सर वो जीरो और के आ गया सर, के एनी वैल्यू, के की वैल्यू वन लिखना चाहते हो सबसे सिंपल वैल्यू, तो सर मैं लिख सकता हूँ सर के की वैल्यू वन पुट कर देता हूँ मैं, तो सर जीरो और वन लिख लेता हूँ। ये कितने इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स आए लैम्डा इक्वल टू वन के लिए सर, लैम्डा इक्वल टू वन के लिए एक ही आपके पास आइगन वेक्टर्स आ रहा है सर, एक ही आइगन वेक्टर आ रहा है सर जीरो वन, के अगर वन है तो इधर जीरो वन, इतना आपको दिखा। तो अब अगर मैं बोलूं कि सर GM कितना है लैम्डा इक्वल टू वन के लिए, तो जो लिख के रखे थे कि कितना है GM, तो GM की वैल्यू वन आ गई, GM की वैल्यू कितना आ रहा है, वन आ रहा है। इस क्वेश्चन में AM कितना था, AM तो टू था सर, लेकिन GM की वैल्यू कितना आ रहा है, वन आ रहा है। अच्छा, इसी को सॉल्व करने के लिए ये ऐसा लिखिए हम लोग, ध्यान देना आप, ऐसा लिख लिया हम लोग, यस सर, ऐसा हम लोग लिख लिया, ऐसा हम लोग लिख लिया। अब समझने की कोशिश करना कि ये तो हमारा पहले से प्रोसेस था, हम सॉल्व करना जानते थे, एक्स वैल्यू जीरो आ गई, वाई की एनी वैल्यू। अब सोचो कि अगर एग्जाम्पल ये हो, बढ़ते जाता हूं फिर मैं आपको और कंक्लूड करते जाता हूं। The good example, गुड एग्जांपल एक ले लेता हूँ। क्या गुड एग्जांपल ले लेता हूँ? सपोज करो एक मैट्रिक्स ए है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स ले लिया वन जीरो जीरो वन। इतना तो क्लियर ही होगा कि लैम्डा की वैल्यू क्या होगी। सर वन कॉमा वन होगी तो सबको पता है। ए एम कितना हो गया सर? ए एम की वैल्यू टू हो गई, ठीक है, is is very simple. A M की वैल्यू सर अगर मैं A X equal to lambda X करूँ तो हाँ, A X equal to lambda X कर दो आप, GM निकालना है आपको तो लैम्डा इक्वल टू वन के लिए। तो सर देखो one zero zero one, X Y लिखते हैं या एक्स वन एक्स टू लिख सकते हैं, आपको पता है एक्स वाई या एक्स वन एक्स टू, और लैम्डा इक्वल टू वन है तो सर ये एक्स वाई होगा। अब ध्यान देखना क्या आ रहा है पहला equation sir, X plus zero Y equal to X, तो मतलब क्या आया sir, X equal to X आया, सही तो है। फिर सेकंड कितना आ रहा है sir, zero zero X zero X plus Y equal to Y, मतलब sir Y equal to Y आया। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ सर कि एक्स की कोई भी वैल्यू हो सकती है और वाई की कोई भी वैल्यू। इसका मतलब क्या है पता है? इसका मतलब क्या है, X is any value, X is any value और वाई इज एनी वैल्यू, ये इसका मतलब है। ये अगर एक्स और वाई आपके पास एनी वैल्यू है तो क्यों ना हम ऐसा लिख दें क्या कि sir X equal to sir, ऐसा नहीं हो सकता कि एक्स के लिख दे वाई के लिख दे, कुछ भी वैल्यू हो सकती है, एक्स के वन लिख दिया और वाई की वैल्यू को के टू लिख दिया, तो मेरे पास आइगन वेक्टर जो आया वो आ गया के वन और के टू। अच्छा, इसको लिखने का तरीका आप ऐसे लिख सकते हो कि के वन और वन जीरो, के वन मल्टीप्लाई किया तो के वन आ गया, जीरो आ गया, plus K two zero one, इसको ऐड करो कितना होगा सर, के वन और जीरो आ रहा है और के जीरो और के टू आ रहा है, ऐड करो कितना आएगा sir, K one plus K two, ये के वन आएगा ऊपर वाला और नीचे वाला के टू आएगा, ये सेम लिखा है, यस सर। पता है जब ऐसे आपके पास जब दोनों ही वैल्यू इंडिपेंडेंट हो जाए, एक्स और वाई कोई नहीं वैल्यू हो सकती है आपके पास, का मतलब है number of independent eigen vectors lambda equal to one के लिए कितना आया, टू आया। इसका मतलब है कि number of independent eigen vectors two है, तो ये एक आइगन वेक्टर्स हुआ आपके पास एक, और ये एक आपके पास दो हुआ लैम्डा इक्वल टू वन के लिए। पता है GM की वैल्यू कितना बोलोगे आप, GM की वैल्यू टू बोलोगे कि number of independent eigen vectors corresponding to lambda equal to one is two. अब इसमें कभी-कभी क्या लगता है कि सर ये तो सर थॉट प्रोसेस पे बेस्ड हो गया सर कि x इक्वल टू एक्स है, y इक्वल टू वाई है, तो x any value y any value. तो इसमें कभी-कभी क्या होता है कि नॉर्मल स्टूडेंट थोड़ा सा कंफर्ट उसका ब्रेक हो जाता है, उसको लगता है यार x equal to K one, अच्छा अगर सर मैं दोनों को सेम ले लेता तो सर दोनों को सर फिर वन वन लिख देता, सर मैं के ले लेता, इसको भी के ले लेता, नहीं जब दोनों इंडिपेंडेंट एनी वैल्यू हो सकता है तो फिर के वन और के टू, फिर आप ऐसा लिखा करो, ये दिस द स्टाइल. तो there are two independent eigen vectors, there are two independent eigen vectors corresponding lambda equal to one.
अच्छा, तो अब, अब ध्यान से समझिएगा, इसका मतलब है कि आइगन वैल्यूज रिपीट कर रहे थे पहले भी, अभी भी आइगन वैल्यूज रिपीट कर रहे थे। अगर मैं ध्यान से बोलूं कि एक गुड एग्जांपल जो लिया, इसमें भी आइगन वैल्यूज रिपीट कर रहे थे, there are two eigen values, A M की वैल्यू टू थी लेकिन GM की वैल्यू भी टू आया, तो इस एग्जाम्पल में A M equal to G M आ रहा है, ए एम टू है और GM भी टू है। इसके थोड़ी देर पहले वाले एग्जाम्पल में, इसके थोड़ी देर पहले एग्जाम्पल वाले जो ये क्वेश्चन था, इसमें ए एम की वैल्यू टू, टू थी लेकिन G M equal to one था। ये इस वाले एग्जाम्पल में आप समझने की कोशिश करना। अब हम क्या समझाना चाह रहे हैं कि अगर आप चाहते हो कि GM निकालना और इतना बेहतरीन नहीं सोचना चाहते हो, मान लेते कि सर इतना बेहतरीन कैसे सोचे सर हर बार है, जब तक ये, ये तो टफ नहीं था सर क्योंकि एक्स जीरो आ गया था तो फिर ज्यादा टफ नहीं था, लेकिन सर यहाँ पे दोनों एनी वैल्यू था तो सर थोड़ा सा सोचना पड़ गया। तो क्या कर सकते हैं पता है आपके पास, क्या कर सकते हैं आपको, क्या है आपको पहला वाला एग्जाम्पल लेता हूं। पहला वाला एग्जाम्पल में आपको बोला गया कि यार वन जीरो था, इसके आइगन वैल्यूज कितने थे, तो इसमें अपन टाइम वेस्ट नहीं करते, क्यों इतनी हमको जरूरत नहीं पड़ती ए माइनस लेमडा का डिटर्मिनेंट जीरो करने की, हम ट्रेस से ही हेल्प से निकाल लेते। तो लेमडा वन और लेमडा टू, तो ए एम की वैल्यू टू है, ये आपको पता था, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ए एम की वैल्यू टू है। अब मैं बोल रहा हूँ मेरे को इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स चाहिए, मतलब GM चाहिए, तो मेरे पास एक फॉर्मूला है, number of variables minus rank. Variable तो टू ही है, टू क्रॉस टू का है, और rank A minus lambda I निकालना है। ए माइनस लेमडा आई अगर मेरे को निकालना है तो ए माइनस लेमडा आई का अगर रैंक निकालना है तो lambda equal to one put कर रहा हूँ, तो ए माइनस लेमडा आई में पुट कर दो आप, ये वन माइनस कर दिए, डायगोनल एलिमेंट लेमडा आई मतलब लेमडा वन है और आई, तो ए माइनस लेमडा आई क्या होगा, ए मैट्रिक्स में से लेमडा आई माइनस होगा और लेमडा वन है, तो आई मैट्रिक्स माइनस हुआ तो ये माइनस वन हुआ, माइनस वन हुआ, क्या बचा sir, zero zero minus one zero बचा, ये बचा आपके पास। इसका रैंक कितना होगा सर, इसका रैंक तो वन होगा सर, मिनिमम रैंक तो वन ही होता है सर, नल मैट्रिक्स का रैंक जीरो होता है, तो एक तो नॉन जीरो रो सही, तो number of non zero rows जो है it has one non zero rows, तो रैंक की वैल्यू कितना है sir, rank is one, yes, A minus lambda I का रैंक वन है। अब ए माइनस लेमडा आई का रैंक वन है, the number of independent eigen vector जिसको पी बोला गया था या जिसको GM भी बोला जाता है, एन है नंबर ऑफ क्या वेरिएबल, जितना मैट्रिक्स का ऑर्डर है टू क्रॉस टू, तो टू माइनस वन तो वन आ गया। देखो GM of lambda one is one, तो लोग बोलते हैं, मतलब जो अच्छा अच्छा बुक लिखे हुए डिटेल में कि यार आपको GM निकालना है तो कहाँ आप दिमाग लगाओगे, कहाँ आइगन वेक्टर्स निकालते रहोगे, आप तो पागल हो जाओगे। आप सीधे GM निकालना है तो आप इस फॉर्मूले को अप्लाई करो और ये पता चल गया आपके पास कि वन इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होंगे लैम्डा इक्वल टू वन के लिए। ओके सर, अब देखो आपके पास ये, इसका मतलब है कि sir A minus lambda आप फाइंड आउट कर लिया, हमें यही बताना चाह रहा था। अब अगर मैं आपको बोलूं कि देखो मेरे पास ये एग्जाम्पल था थोड़ी देर पहले, एक गुड एग्जाम्पल लिया था मैं, यस सर, एक गुड एग्जाम्पल लिया था मैं, क्या था, एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स एक अच्छा वाला लिया था। अब मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को पता करना है number of independent eigen vectors, इसके लिए लैम्डा इक्वल टू वन के लिए मेरे को पता है लैम्डा की वैल्यू कितना है सर, वन कॉमा वन है, ठीक है। ए एम कितना है सर, ए एम की वैल्यू टू है सर, इसमें कोई इशू नहीं है, बिल्कुल इट्स ओके। अब मैं बोल रहा हूँ, ध्यान समझिएगा, अगर मेरे को उसमें GM निकालना है, मैं बोल रहा हूँ कहाँ यार आप आइगन वेक्टर्स निकालोगे, निकाला जा सकता है, कोई बहुत होशियार है तो, अभी तो मैं निकाल के दिया और हम तो आइगन वेक्टर्स बहुत जानते हैं, मान के चलता हूँ, लेकिन कोई बोल रहा है कि सर थोड़ा सा इजी तरीका बता दो सर, तो GM अगर मेरे को फाइंड आउट करना है, मतलब पी बोला था मैं, एन माइनस आर, एन क्या आपके पास, एन तो सर टू है सर, तो टू माइनस आर, एन तो टू है ना, टू क्रॉस टू, ये टू क्रॉस टू, ये टू क्रॉस टू। आर क्या होगा सर, आर रैंक है सर, आर जो है वो रैंक है, किसका रैंक है sir, A minus lambda I का, ए माइनस लैम्डा आई जो मैट्रिक्स है उसका रैंक सर। लैम्डा की वैल्यू वन है, अगर लैम्डा की वैल्यू वन है तो कितना हो गया rank sir, A minus I का, because lambda is one, because lambda is one, ठीक है, इसलिए अगर लैम्डा टू होता तो ए माइनस टू आई होता। अब देखो ए मैट्रिक्स ये है, अब आई मैट्रिक्स ये आपके पास, तो बताओ A minus lambda I matrix पहले निकाल लेते हैं अपन, निकाल ले, यस सर। ए मैट्रिक्स कितना है sir, one zero zero one, lambda I कितना होगा sir, lambda I, lambda I करने से sir lambda zero zero lambda होता है आई मैट्रिक्स में मल्टीप्लाई करने से, लेकिन लैम्डा है कितना सर, लैम्डा वन है सर, लैम्डा वन है, लैम्डा अगर वन है तो वन जीरो जीरो वन हो गया, पता सब्ट्रैक्ट किए तो क्या आ गया सर, सब्ट्रैक्ट करे तो सर ये तो पूरा जीरो जीरो हो गया, मतलब सर ये तो नल मैट्रिक्स आ गया sir, A minus lambda I, ये तो सर नल मैट्रिक्स आ गया, ठीक है ठीक है, कोई इशू नहीं है। इसका रैंक कितना होगा sir, rank of any null matrix sir, ये तो नल मैट्रिक्स है सर, ठीक है, तो नल मैट्रिक्स, तो रैंक कितना होगा इसका सर, रैंक तो जीरो होगा ना सर, सिर्फ एक ही तो ऐसा मैट्रिक्स है जिसका रैंक जीरो होता है नल मैट्रिक्स का, तो रो की वैल्यू आपके पास ये ए, ए माइनस लैम्डा आई की वैल्यू आपके पास होगी, मतलब आर की वैल्यू जीरो आ गई। अब सोचो आर की वैल्यू जीरो आ गई तो GM कितना आएगा, तो GM अगर फाइंड आउट करना है तो GM था टू माइनस आर और आर की वैल्यू जीरो है, तो सर GM टू आ गया। यही तो मैं बता रहा हूं कि number of independent eigen vectors two. देखो आइगन वेक्टर्स नहीं निकाले अपन, विदाउट इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स निकाले लैम्डा इक्वल टू वन के लिए मैं इस फॉर्मूले से ये बता सकता हूं कि कितने इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होंगे। ये देखो ध्यान से देखो, तो सर ये तो ए एम दो था सर, GM भी निकाली। हाँ, इसमें इस तरीके से एक नॉर्मल स्टूडेंट भी सॉल्व कर सकता है, उसको बहुत नहीं आता आइगन वेक्टर्स, बहुत मतलब गजब का आइगन वेक्टर्स, मतलब नेक्स्ट लेवल आइगन वेक्टर्स, गजब जो बहुत टीचर लोगों को आता होगा और वो भी बेहतरीन टीचर लोगों को आता होगा, उतना नहीं आता है, और वो इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स बताना चाहता है, उसके लिए मैं फॉर्मूला दे दे रहा हूं एन माइनस आर। तो देखो GM की वैल्यू टू निकल गई, ए एम टू था, ए एम तो कोई इशू नहीं है, लेकिन GM निकालने के लिए, क्योंकि अगर मैं किसी को बोलता कि भाई तुमको बहुत आता है क्या, तुमको बहुत आता है क्या, तो फिर उसको फिर ये आना चाहिए, कितना बहुत आना चाहिए, फिर सर उसको ये सब आना चाहिए सर, क्या बहुत कुछ आना चाहिए उसको, फिर उसको ये आना चाहिए। देखो this the eigen vectors calculation, this the eigen vector calculation. Sir ये तो सर थोड़ा सा सर के वन के टू लिख रहे सर, ये दो आ गया आइगन वेक्टर्स, हाँ इतना आना चाहिए। या तो फिर आप number of independent eigen vectors find out करना चाहते हो, जो मैं बता रहा हूं this one, this the formula, ये N minus R. Okay sir, इससे पता चल गया आपके पास। अब एक कंसेप्ट क्या कहता है कि किसी भी जब आप आइगन वैल्यू किसी की भी फाइंड आउट करते हो तो जो GM की वैल्यू होती है वो can not exceed its algebraic multiplicity. इसका मतलब GM की वैल्यू हमेशा less than equal to A M ही होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि GM ज्यादा हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता कि GM की वैल्यू ज्यादा हो जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है।
ऐसा नहीं हो सकता। GM AM के बराबर हो सकता है, GM कम हो सकता है, GM ज्यादा नहीं हो सकता। मतलब number of independent eigen vectors corresponding to any eigen value, अगर वो रिपीटेड भी है तो, अगर वो रिपीटेड भी है तो ऐसा नहीं हो सकता कि लैम्डा इक्वल टू टू आ, लैम्डा इक्वल टू वन आ रहा है दो बार रिपीटेड है, ए एम टू है और GM की वैल्यू तीन आ जाए, ऐसा नहीं हो सकता। GM की वैल्यू उसके बराबर या उससे कम आएगी, GM कभी ज्यादा नहीं हो सकता। तो GM is always less than equal to AM, is always remember. तो मैं AM और GM का कंसेप्ट बताया आपको। अच्छा सर, AM और GM का कंसेप्ट बताया, अब इसको यूज करने की बारी है। अभी तो मैं आपको बता दिया कि अगर आपको GM नहीं पता होता तो क्या सर मैं independent eigen vectors corresponding to eigen value नहीं बता पाता, बता देते भाई, गजब का आइगन वेक्टर्स आता तो बता देते, बट मैं आसान कर दिया आपके लिए, ठीक है, ओके। अब देखो ये 2017 का क्वेश्चन था, बोला कि एक मैट्रिक्स है और which of the following statement true for the eigen values and eigen vectors, मतलब आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स के लिए ये पूछ रहा था आपके पास कि बताओ कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। पहले में बोल रहा है कि मल्टीप्लिसिटी टू है, इसका मतलब है कि पहले ऑप्शन में बोल रहा है कि ए एम इक्वल टू टू है लैम्डा इक्वल टू थ्री के लिए, दूसरे ऑप्शन में भी ए एम की वैल्यू टू बोल रहा है लैम्डा इक्वल टू थ्री के लिए, तीसरे ऑप्शन में भी ए एम इक्वल टू टू बोल रहा है लैम्डा इक्वल टू थ्री के लिए, ठीक है। और इसमें तो आइगन वैल्यूज बोल रहा है कि थ्री और माइनस थ्री, मतलब ये तो रिपीटेड ही नहीं है, तो ए एम की वैल्यू वन हो गई, थ्री और माइनस थ्री मतलब ए एम की वैल्यू वन हो गई, इसमें ए एम बोला नहीं है, बाकी में मल्टीप्लिसिटी दिया है, मतलब वो रिपीटेड है, ये मतलब होता है। सेकंड में क्या बोला, only one independent eigen vector exist, ये eigen value three is multiplicity two and only one independent eigen vector exist, इसका मतलब है GM की वैल्यू वन बोल रहा है, GM की वैल्यू वन बोल रहा है लैम्डा इक्वल टू थ्री के लिए। आइगन वैल्यू और टू इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स, इस सेकंड ऑप्शन में GM की वैल्यू टू बोल रहा है, GM की वैल्यू टू बोल रहा है और no independent eigen vector exist बोल रहा है, इसका मतलब है GM इक्वल टू जीरो बोल रहा है। ये अब देखते हैं आपके पास, ध्यान से देखते, ध्यान से देखते जाइएगा। अच्छा, टू इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स बोल रहा है तो ये डिस्टिंक्ट हो गया, तो डिस्टिंक्ट के लिए तो फिर इस थ्री के लिए एक हो गया। अच्छा, जब ये बोल रहा है इसका मतलब क्या हुआ, जब ये बोल रहा है इसका मतलब है कि ये GM नहीं बोल रहा है, लास्ट ऑप्शन GM नहीं है। क्यों लास्ट ऑप्शन GM नहीं है? क्योंकि जब डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है तो AM तो वन हो गया, इसलिए AM नहीं लिखा यहाँ पे, क्योंकि लोग फिर AM बोलते नहीं, जब वन रहता है डिस्टिंक्ट रहता है तब AM बोलने की नीड नहीं पड़ती, और फिर जब GM भी नहीं बोलते क्योंकि फिर तो पता ही है कि AM भी वन GM भी वन, तो फिर बोलने की जरूरत नहीं है। तो ये बोल रहा है कि अगर ये दो आइगन वैल्यूज है तो टू इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होंगे, ये बात सच है। अगर ये दो आइगन वैल्यूज होंगे तो पक्का है कि डी ऑप्शन सही होगा, अगर ये दो आइगन वैल्यूज है तो, ठीक है। तो मेरे को पहले क्लियर रहना चाहिए कि किसी के बोलने का क्या नजरिया है। आप ये ना सोचो कि सर यहाँ तो GM टू बोल रहा है, नहीं भैया, जब डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है तो GM टू कहाँ बोल रहा है, ये तो एक एक आइगन वैल्यूज के लिए एक एक इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर जो कि होता ही है, ठीक है। अच्छा, ये क्वेश्चन था। अगर मैं बोलूं कि मल्टीप्लिसिटी जब बोल रहा है तो सिंपली अगर मेरे को सॉल्व करना है तो लैम्डा स्क्वायर माइनस ट्रेस कितना हो गया, पांच और एक छह, तो सर सिक्स हो गया ट्रेस, इधर ट्रेस सर सिक्स हो गया, और प्लस सर डिटर्मिनेंट कितना हो गया पांच, और प्लस चार nine sir, determinant is nine sir. तो आपको दिख गया कि किसी मैट्रिक्स में ट्रेस इक्वल टू कितना था, फाइव प्लस वन सिक्स है, तो सब आपको पता है यार, सम ऑफ आइगन वैल्यूज ये आपको पता है, फिर आप बोलते हो कि डिटर्मिनेंट कितना है, तो डिटर्मिनेंट आपको पता है कि डिटर्मिनेंट नाइन आ रहा है, प्रोडक्ट ऑफ आइगन वैल्यूज, ये सब बातें आपको पता है, ठीक है। इसको ध्यान से देखा जाए क्या है सर, ये लैम्डा माइनस थ्री का होल स्क्वायर है, ओके, मतलब sir lambda equal to three comma three है, मतलब आइगन वैल्यूज रिपीटेड है तो हाँ आइगन वैल्यूज रिपीटेड है तो ए एम अर्थमेटिक मल्टीप्लिसिटी और मल्टीप्लिसिटी और मल्टीप्लिसिटी, ए एम पूरा ना बोला जाए, अर्थ मतलब ये आपके एल्जेब्रिक अर्थमेटिक नहीं, एल्जेब्रिक मल्टीप्लिसिटी पूरा बोला जाए या सिंपली मल्टीप्लिसिटी बोला जाए, चलता है। लैम्डा इक्वल टू थ्री के लिए कितना है, two sir, lambda equal to three के लिए टू है, क्योंकि थ्री दो बार रिपीटेड है। अब मेरे को बताना था independent eigen vectors lambda equal to three के लिए, और ये ए एम निकला है, मल्टीप्लिसिटी निकला है, और मेरे को GM नहीं निकालना और मेरे को सिंपली सॉल्व करना भैया, इसी को सॉल्व करना। अच्छा five minus one four one है, ठीक है, ध्यान देखते जाना। तो सर मेरे पास एक मैट्रिक्स था फाइव, हाँ माइनस वन, हाँ फोर और वन, ये देखो फोर और वन, ये था। लैम्डा इक्वल टू कितना है सर, लैम्डा इक्वल टू थ्री। अब मेरे को इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स की बात करना, concept, basic concept, A X equal to lambda X लिख लेते हैं sir, five minus one four one X Y जैसा लिखना में हमको पसंद है, और लैम्डा एक्स, लैम्डा थ्री है और एक्स वाई, अगर मैं ऐसा लिख रहा हूँ तो मैं ब्रैकेट में थ्री एक्स और थ्री वाई भी लिख सकता हूँ, थ्री एक्स और थ्री वाई, ठीक है। चलो अगर मैं सॉल्व करना चालू किया तो क्या हो गया sir, five x minus y equal to three x, बिल्कुल सही है, और four x plus y equal to कितना, थ्री वाई। देखो जरा ध्यान से, ये इतना दिख रहा है, यस सर। अगर मैं बोलूँ कि इस इक्वेशन से क्या आ रहा है सर, y को इधर ले जाओ और थ्री एक्स को उधर लाओ, तो y equal to two x है, और अगर ये ऐसा है तो यहाँ से भी ऐसे ही आ रहा होगा sir, four x equal to two y आ रहा है, टू वाई को इधर ले जाओ तो two y equal to four x आ रहा है, दोनों इक्वेशन सेम, हाँ दोनों इक्वेशन सेम सेम ही रहेगा आपके पास। तो आपके पास क्या मिल रहा है, अगर ध्यान से देखा जाए तो y equal to two x मिल रहा है, तो एक्चुअली इक्वेशन आ गया y equal to two x, तो x इक्वल टू अगर मैं k पुट कर रहा हूँ तो y equal to two k, तो अगर मैं आइगन वेक्टर्स की बात कर रहा हूँ तो k और टू के आएगा। इसका मतलब k की कोई भी वैल्यू पुट कर लो, सबसे आसान वैल्यू वन, तो वन और टू ऐसा लिख सकते हैं, टू और फोर भी लिख सकते हैं, आपको पता है। इसका मतलब है कि ये एक आपके पास आ गया, कितना आइगन वेक्टर्स है, number of eigen vectors EV कितना आ गया, बोले वन आ गया। ये इसी को GM भी बोलते हैं, वो लोग GM नहीं बोले, वो लोग आइगन वेक्टर्स पूछे, तो आइगन वेक्टर्स मेरे पास वन आ गया, आइगन वेक्टर्स मेरे पास वन आ रहा है, देख लो ध्यान से देख लो, eigen vectors is one, number of independent eigen vectors is not eigen vector, number of independent eigen vectors independent ही है, तो आपके पास आ गया GM इक्वल टू वन। ये एक तरीका आपके पास कि मेरे को सॉल्व करना पूरा आता है और मैं सॉल्व कर लूं। फिर आपको बोला गया कि अच्छा आपको कभी number of independent eigen vectors find out करना है करस्पॉन्डिंग टू लैम्डा, तो आप ऐसा भी कर सकते हो। कैसा कि ये देखो आप, G M equal to N minus R, where R equal to rank A minus lambda I का rank, rank of A, A minus lambda I. क्या था A matrix sir? Five minus one, four one sir, ठीक है, ये ए मैट्रिक्स है। हम्म, एन कितना हो गया सर? एन टू हो गया सर। मेरे को GM फाइंड आउट करना है sir, two minus R sir, two minus R, ठीक है। आर निकालना है मेरे को, आर निकालना बचा है, आर मतलब रैंक किसका, ए माइनस लैम्डा आई का। अब लैम्डा इक्वल टू थ्री है, ध्यान देखना आप, लैम्डा इक्वल टू थ्री है, तो मेरे को रैंक फाइंड आउट करना है ए माइनस थ्री आई का रैंक, क्योंकि लैम्डा थ्री है, यही आर है। अब अगर मैं बोलूँ कि ठीक है सॉल्व कर लेते हैं अपन, ए माइनस थ्री आई इस मैट्रिक्स को सॉल्व करना है, तो थ्री आई माइनस हो गया यार, तो फाइव माइनस थ्री हो गया, माइनस वन था, ये फोर था, और ये वन माइनस थ्री हो गया, बिल्कुल सही, यस सर। क्या बचा सर? ये टू बचा, ये माइनस वन बचा है, कितना बचा? फोर बचा है, कितना बचा? माइनस टू बचा। और अगर आपको इसका रैंक निकालना और स्क्वायर मैट्रिक्स है, यस सर, इसका मेरे को रैंक निकालना है ए माइनस थ्री आई का, ए माइनस लैम्डा आई का, इसका रैंक फाइंड आउट करना है, तो आप डिटर्मिनेंट निकाल लिया करो, क्योंकि स्क्वायर मैट्रिक्स है तो डिटर्मिनेंट से भी रैंक पता चल जाता है। सर डिटर्मिनेंट निकाल रहे हैं sir, minus four plus four, sir zero आ गया सर डिटर्मिनेंट, तो भैया डिटर्मिनेंट जीरो आ गया तो रैंक कितना होगा? रैंक वन हो जाएगा sir, A minus lambda I का रैंक कितना हो जाएगा? वन सर, ठीक है, रैंक वन, क्योंकि जीरो तो हो नहीं सकता। या आप ये भी बोल सकते हो कि सर देखो सर मैं इसको जीरो बना सकता हूँ इस पूरे को, चाहो तो मैं इसको ऐसा भी कर सकता था, एलिमेंट्री ऑपरेशन अप्लाई करके टू माइनस वन था, इसको मैं जीरो बना लेता, zero zero. Number of non zero rows जो होते वही उसका क्या होता है, रैंक होता है, तो रैंक इज वन। अगर रैंक वन है तो मेरा फॉर्मूला कहाँ है, ये ये ये, ये मेरा फॉर्मूला देखो टू और आर की वैल्यू कितना है, आर की वैल्यू वन आया सर, तो कितना आ गया आंसर सर वन सर। तो number of independent eigen vectors one है, जिसको हम GM बोल रहे हैं। ये निकाला था मैं नॉर्मली, GM की वैल्यू वन निकाला था। देखो सिंपल बेसिक बेस्ट अप्रोच, और ये अप्रोच से आप फाइंड आउट कर सकते हो GM, number of independent eigen vectors correspond to lambda equal to three. तो yes both are same, but फिर भी कई बार लोगों को बोला जाता है कि यार ये आप कर लो ना यार, कहाँ इस, इस इसमें इसमें कुछ कंसेप्ट नहीं लग रहा है, सिर्फ आपको पता होना चाहिए कि क्या बोल रहे हो आप, एन माइनस आर आपको पता होना चाहिए और आप इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स पता कर लो। पता चल गया सर ये तो, तो पता चल गया तो पता चल गया भाई, क्या हो गया आंसर सर, आइगन वैल्यू थ्री था, मल्टीप्लिसिटी टू था और उसको only one independent eigen vector sir, A answer sir. हाँ मैं भी बोल रहा हूँ ए आंसर, देखो ध्यान से ए आंसर इतना बेहतरीन आना चाहिए आपको, इतना बेहतरीन, ओके, तब मजा आता है पढ़ने का जब आपको पूरी चीजें क्लियर रहती है और कोई डाउट नहीं है आपको। अब आपके पास अगला जो टॉपिक है यह है मैट्रिक्स Diagonalization, Diagonalization है ना, प्रोनाउंसिएशन मेरे को कभी-कभी टफ लग जाता है क्योंकि बहुत ज्यादा मैं रेगुलर वर्ड यूज नहीं करते रहता ना, तो डायगोनल तो ठीक है, डायगोनलाइजेशन होता है। तो मैट्रिक्स डायगोनलाइजेशन जो होता है इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि यार हमको पता होना चाहिए कि मैट्रिक्स डायगोनलाइजेशन एक प्रोसेस है, हम ट्रांसफॉर्मेशन अप्लाई करते हैं, डायगोनल मैट्रिक्स के बारे में बात करते हैं। हमको बस ये पता करना है कि किसी मैट्रिक्स को डायगोनल, डायगोनलाइज्ड कब बोलते हो और कब नहीं बोलते। अगर आप किसी मैट्रिक्स को डायगोनलाइज, डायगोनलाइजेबल बोल रहे हो तो उसका क्या मीनिंग है और नहीं बोल रहे हो उसका क्या मीनिंग है, समझना, क्योंकि IT के प्रोफेसर भी पूछना चाहते हैं, ठीक है। तो ये तो आपके पास सिंपल कुछ कुछ पॉइंट जमा कर लिए अपन। एक मैट्रिक्स डायगोनलाइज्ड है, becomes very easy to raise, raise to its integer power. मैं इंटीजर पावर भी फाइंड आउट कर सकता हूं इस कंसेप्ट के थ्रू, ठीक है भैया, कैसे वो देखेंगे, नहीं भी पता हो तो भी कोई इशू नहीं। हाँ, ये इंपॉर्टेंट है कि not all matrix are diagonalizable, मतलब ये सोच लेना कि हर मैट्रिक्स डायगोनलाइजेबल होगा, नहीं, हर मैट्रिक्स डायगोनलाइजेबल नहीं होता। Not all matrices are diagonalizable, ये दिस वन, ये क्लियर रहना चाहिए। The diagonalizable matrices are those that have no defective eigen value. हम बोल रहे हैं कि वो मैट्रिक्स जिसमें डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज नहीं होती, नो डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज। तो सर ये तो हम कभी नहीं सुने कि डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज क्या होती है। डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज वो होती है जिसमें that means eigen values whose GM is less than their algebraic multiplicity, मतलब जिसमें GM AM से छोटा होता है। मतलब डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज वो आइगन वैल्यूज होगी, वो आइगन वैल्यूज होगी जिसमें GM AM से छोटा होगा for lambda equal to lambda one, कोई भी एक आइगन वैल्यू से। अगर GM AM से छोटा हो गया तो हम उसको बोलते हैं डिफेक्टिव आइगन वैल्यू। ऐसी आइगन वैल्यू जिसमें GM, GM, एक तो GM कभी बड़ा हो नहीं सकता, GM या तो बराबर होता है या तो छोटा होता है AM से। यस सर, तो GM less than equal to AM ये बताया था मैं। अगर GM AM के बराबर तब तो इशू नहीं, लेकिन GM अगर लेस देन AM है तो फिर उसको हम बोलते हैं डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज। ओके, अगर डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज है तो फिर वो डायगोनलाइजेबल नहीं होगा, और अगर उसमें कोई भी डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज नहीं है तो फिर वो डायगोनलाइजेबल होगा। यही पढ़ने जा रहे हैं, इसलिए AM और GM पढ़ाया मैं आपको, ठीक है। जब हम पहली पहली बार जब हम इसको देखते हैं तो थोड़ा सा अजीबो गरीब लगता है, बिकॉज, अ, थोड़ा सा डिफरेंट, थोड़ा सा न्यू, थोड़ा सा, अ, कंफर्ट उतना, अ, कनेक्टेड नहीं दिखता है, बिकॉज नया चीज होता है, हम बहुत ज्यादा यूज नहीं करते ऐसी बातों को। ए एम जी एम आप बहुत ज्यादा यूज नहीं किए हो, बहुत ज्यादा आप यूज नहीं किए हो। मैं बोल दूं कि बताओ ये मैट्रिक्स डायगोनलाइजेबल होगा कि नहीं होगा, ये भी बात आप ज्यादा किए नहीं हो, ठीक है। तो हम बोल रहे हैं कि डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज नहीं होना चाहिए। तो डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज किसको बोल रहे हैं? जिसमें ए एम और GM आपके पास AM की GM की वैल्यू लेस देन AM होगी, उसी को हम डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज बोलते हैं, ठीक है। अब मैं इस थ्योरम की बात करता हूं, डायगोनलाइजेशन, डायगोनलाइजेशन थ्योरम, ठीक है। हाँ, इसको मैं इंपॉर्टेंट बोल दे रहा हूं कि यार इसको ध्यान से देखिएगा। अब तो चैप्टर लगभग, अब चैप्टर एंड ही हो गया है। जब मैं बोल रहा हूं इसकी बात कर रहा हूं तो एक स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए कंसेप्ट वैलिड है, बार बार बोलने की जरूरत नहीं है। एक square matrix of order n is diagonalizable if and only if it has n linearly independent eigen vectors. मतलब हम बोलते हैं कि एक मैट्रिक्स को हम डायगोनलाइजेबल कब बोलते हैं, जब उसमें n number of linearly independent eigen vectors हो, n number of linearly independent eigen vectors, if and only if, if and only if it has n linearly independent eigen vectors. ठीक है भैया। If for a given square matrix A of order n there exists a non-singular matrix M such that एक non-singular matrix M exist कर रहा है, और एक मैट्रिक्स A को मैं ऐसा लिख सकता हूं M D M inverse, madam inverse, M D M, M D M, और इसको मैं और भी लिख सकता हूं आपके पास। तो अगर ऐसा मैं लिख सकूं किसी एक मैट्रिक्स को, अगर मैं ऐसा लिख सकूं, देखते हैं क्या है, ऐसा अगर लिख सकूं मैडम इनवर्स, तो फिर ये डायगोनलाइजेबल, डायगोनलाइजेबल होगा, ये मैट्रिक्स ए होगा। अब इसमें एम इनवर्स लेफ्ट मल्टीप्लाई कर दिया तो इसमें से एम चला गया और फिर डी बच गया, ठीक है, it's okay. Pre multiplication M inverse की है, इधर से एम गया, पोस्ट मल्टीप्लिकेशन एम की है तो फिर डायगो-, एक, एक डायगोनल मैट्रिक्स बच गया, it's okay, don't worry for that. तो मैं बोल रहा हूं कि अगर मैं ऐसा लिख सकूं तो फिर मैं इसको डायगोनलाइजेबल मैट्रिक्स बोलूंगा। सर ये तो समझ ही नहीं आ रहा आप क्या क्या बोल रहे हो दो चार मिनट से। समझने की कोशिश करते हैं कि ये सब क्या है, डी मैट्रिक्स क्या है, सब क्या है, सब बत-, बात करेंगे। टॉपिक इज वेरी डिफरेंट, बस इंपॉर्टेंट डाला हूं। तो सबसे पहला चीज तो ये इंपॉर्टेंट है कि किसी भी मैट्रिक्स को अगर आप बोलते हो कि उसमें क्या, अगर वो डायगोनलाइजेबल है तो n number of linearly independent eigen vectors होना चाहिए। ओके सर, बिल्कुल। और एक स्क्वायर मैट्रिक्स में अगर हम बोलते हैं कि अगर मैं इसको ऐसा लिख रहा हूं, इस तरीके से अगर लिख सकूं, ये मैडम इनवर्स क्या देखेंगे, एम डी एम क्या है, जिसमें से डी तो डायगोनल मैट्रिक्स होगा, देखेंगे हम लोग, ठीक है सर, देखते हैं क्या है। मैं बोल रहा हूं डी एक डायगोनल मैट्रिक्स है, ये lambda one lambda two lambda n जो है ये आइगन वैल्यूज है। इसका मतलब है कि आइगन वैल्यूज जो है वो ये आपके पास लिखा गया है, जितना आइगन वैल्यूज होगा, लैम-, दो, टू क्रॉस टू होगा तो लैम्डा वन लैम्डा टू होगा, तो हमेशा number of eigen values number of order of matrix होता है, ठीक है भैया। डायगोनल मैट्रिक्स दिख गया कि यहाँ जो डायगोनल मैट्रिक्स है वो आइगन वैल्यू से बना हुआ मैट्रिक्स है, ठीक है। एम क्या है, एम है model matrix, M O D L is the model matrix, M जो है वो मॉडल मैट्रिक्स है। इसमें क्या होता है, इसमें जो कॉलम होते हैं वो linearly independent eigen vectors of A के होते हैं। ए के जो लीनियरली इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होते हैं, जैसे एक्स वन एक कॉलम हो गया, एक्स टू एक कॉलम हो गया, जितने भी आपके पास कॉलम हो गया, X one, X two, X N, इससे बनेगा आपके पास एम, ये इससे बनेगा एम। और अगर ऐसा पॉसिबल है, ये एम आपके पास independent eigen vectors of A है, तो ए के जो आइगन वेक्टर्स होंगे आपके पास, इससे बनने वाला ये मैट्रिक्स, ठीक है। ये अगर आपको समझना है, अगर आपको ऐसा समझना है कि मेरे पास आइगन वेक्टर्स आपके पास ये जो दिए हुए, इसको अगर इस तरीके से मेरे को देखना है, अभी देखना मैं आपको दिखाता हूँ, आपको अगर समझना है कि ये चीज़ कैसे लिख रहे हैं हम, तो इसको मैं बहुत अच्छे तरीके से कनेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। मैं यहीं पे आपके लिए यूज करता हूँ, ठीक है। क्या लेता हूँ, एक अच्छा थॉट लेता हूँ, अभी मेरे को याद आया कि ऐसा थॉट लेके मैं दिखाता हूँ आपको। सपोज करो वन वन जीरो जीरो, ये ये दिखा आपके पास? यस सर, ये दिख रहा है हम लोगों को, हाँ। अब, अब अगर मैं ध्यान से अगर मैं बोलूँ वन वन जीरो जीरो, ठीक है, एक, एक मैट्रिक्स ए है, अगर मैं इसको बोलूँ कि इसके आइगन वैल्यूज क्या होंगे, तो मेरे को दिख रहा है कि यार वन मतलब लैम्डा स्क्वायर, ट्रेस कितना हो गया वन, तो वन आ गया ट्रेस, और डिटर्मिनेंट कितना आ रहा है सर, डिटर्मिनेंट तो जीरो आ रहा है सर, हाँ, तो लैम्डा लैम्डा माइनस वन, वैसे तो ए माइनस लैम्डा ए करते तो भी पता चल जाता। There are two eigen value sir, zero comma one, ये तो डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है, यस ये डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है, डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है, देखो ना डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू, जब नंबर ऑफ ये डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है, जब डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू होते हैं तो कोई इशू नहीं होता है, डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू नहीं, डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू अगर आपके पास टू है, number of distinct eigen value, तो number of independent, number of independent eigen vectors भी टू होंगे, number of independent eigen vectors भी टू होंगे। इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है number of independent eigen vector जो होंगे वो भी टू होंगे। इसका ये मतलब नहीं कि GM इक्वल टू टू होगा। Number of independent eigen vectors corresponding एक आइगन वैल्यूज नहीं है, दोनों डिस्टिंक्ट है। तो डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू इसका मतलब है total number of independent eigen vector जो होंगे दो होंगे, जीरो के लिए एक होगा, वन के लिए एक होगा। Number of independent eigen vectors. तो इन चीजों से कंफ्यूज नहीं होना है कि sir number of independent eigen vectors को तो GM बोलते थे, नहीं रुक जाओ रुक जाओ, GM होता है number of independent eigen vectors corresponding to eigen values. एक आइगन वैल्यूज के करस्पॉन्डिंग जितने number of independent eigen vectors होते हैं उसको GM बोलते हैं। ये जो लिख रहे हैं ये GM है क्या? नहीं नहीं नहीं, ये तो डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू और डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू में एएम भी वन होता है, GM भी वन होता है। डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू के कंसेप्ट में एएम भी वन होता है क्योंकि इंडिविजुअल है आपके पास, कोई रिपीटेड नहीं है, और जो GM होगा वो भी वन होता है। एएम इक्वल टू GM ही होता है डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज के केस में, क्योंकि लैम्डा इक्वल टू जीरो के लिए एक आइगन वेक्टर्स, वन के लिए एक आइगन वेक्टर्स, तो किसी एक आइगन वैल्यूज के करस्पॉन्डिंग तो एक ही आइगन वेक्टर्स होगा, तो GM भी वन है, एएम भी वन है। ठीक है, अभी मैं क्या बताना चाह रहा हूं ध्यान से देखिएगा। मैं बोल रहा हूं ठीक है, number of independent eigen vectors आपके पास टू होने वाले, जीरो और वन, तो मैं आइगन वैल्यूज फाइंड आउट कर लिया। अगर मैं बोलूं कि मेरे को आइगन वेक्टर्स निकालना है, आइगन वेक्टर्स मेरे को फाइंड आउट करना है, तो आइगन वेक्टर्स मैं कैसे फाइंड आउट करूंगा sir? A x equal to lambda x कर लेते हैं सर, लैम्डा इक्वल टू एक बार जीरो पुट कर लेते और एक बार lambda equal to one put कर लेते, बिल्कुल। तो एक बार sir A x equal to zero हो जाएगा because lambda zero, और एक बार हो जाएगा A x equal to sir x हो जाएगा। यहाँ पे लैम्डा वन पुट कर देंगे अपन और यहाँ पे लैम्डा जीरो पुट कर देंगे, ठीक है। ऐसा करके मैं आइगन वेक्टर्स फाइंड आउट कर सकता हूँ, इसलिए मैं लिखा दो आइगन वेक्टर्स, एक लैम्डा जीरो के लिए, एक लैम्डा वन के लिए। अगर मैं A x equal to zero पे अगर आ गया कि A x equal to zero पे अगर मैं आ रहा हूँ, एक मैट्रिक्स ए है मेरे पास वन वन जीरो जीरो, ठीक है, ओके, और मैं बोल रहा हूँ कि ठीक है A x equal to zero पे मैं आ जाता हूँ लैम्डा इक्वल टू जीरो के केस में क्या होगा सर, वन वन जीरो जीरो, हाँ एक्स वाई, हाँ, और इक्वल टू कितना हो गया zero zero sir, lambda zero था तो कितनी वैल्यू आ गई sir, x sir plus y equal to zero. ये देखो sir x plus y equal to zero, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये हुआ सर कि y equal to minus x है, ये दोनों का रिलेशनशिप, तो के वन के टू नहीं लिख सकते आप। इसका मतलब है कि अगर x को आप k बोल रहे हो तो हंड्रेड परसेंट की y की वैल्यू माइनस के होगी। हाँ, अगर y के होगा तो x minus के होगा, उसमें कोई इशू नहीं है, मतलब k माइनस के और इवन माइनस के और k एक ही हुआ, ये एक ही हुआ, ऐसा नहीं कि दो हो गए। तो अगर मैं वन पुट कर दूं तो वन और माइनस वन, ये आपके पास एक्स वन आ गया, एक आइगन वेक्टर्स आ गया for lambda equal to zero, for lambda equal to zero, कोई भी एक one minus one, two minus two, three minus three, या माइनस वन वन, या हजार माइनस हजार, या फिर दो हजार माइनस दो हजार, कोई भी एक, तो लैम्डा इक्वल टू जीरो के लिए आ गया, इतना कोई इशू नहीं सर, देखते रहेगा पूरी स्टोरी। तो sir A x equal to zero के लिए आपके पास वन माइनस वन आ गया। अगर मैं बोल दूं कि ठीक है दूसरे के लिए निकाल लेता हूँ, एक मैट्रिक्स ए आपके पास जो था वन वन जीरो जीरो है, ये सेकंड क्या था sir, A x equal to sir x है, लैम्डा वन है सर, लैम्डा वन, ठीक है, वन वन, हाँ जीरो जीरो एक्स वाई, और सर लैम्डा वन है तो एक्स वाई हो गया। पहला इक्वेशन क्या आ रहा है sir, x plus y equal to x आ रहा है सर, और दूसरा तो दूसरा तो सर कुछ आएगा नहीं sir, zero x zero y equal to y आ रहा है, zero plus zero plus y, इसका क्या मतलब हुआ, zero plus zero plus y, zero x plus zero plus y, इतना आ रहा है आपके पास। तो सर इसका मतलब ये हुआ सर कि y की वैल्यू जीरो है सर, चाहे कहीं से भी देख लो, ऊपर से देख लो तो भी x कैंसिल आउट तो y जीरो, या यहाँ से देख लो तो y zero fix sir, y equal to zero fix है, और x any value, x any value, that means k, जब भी मैं एनी वैल्यू बोलता तो अपन k लिख लेते हैं, अच्छा लगता है। तो आइगन वेक्टर्स कैसे लिख देंगे सर, x k है और y जीरो, k की कोई भी वैल्यू पुट कर लो sir, x two equal to sir one zero put कर लिए, ये आइगन वेक्टर्स निकल गया। अगर मैं बोलूँ कि नंबर ऑफ आइगन वेक्टर्स, ये दो इसलिए लिखा था मैं, कौन सा, ये दो वाला इसलिए लिखा था, एक्स वन और एक्स टू।
X one comma X two, X one corresponding to lambda equal to zero और एक्स टू corresponding to lambda equal to one, ठीक है। तो जो GM है इसका मतलब नहीं कि GM टू है, GM वन ही है, किसी भी एक आइगन वैल्यूज के करस्पॉन्डिंग आइगन वेक्टर्स देखोगे तो। ओके ओके ओके, ठीक है। अभी मैं क्या ये बताना चाह रहा था, मैं बोला क्या देखो आइगन वेक्टर्स निकाल लिया। अभी मैं आपको बताना चाह रहा था कि एक अच्छा कंसेप्ट क्या है। अच्छा कंसेप्ट ये है कि मैं क्या लिख सकता हूँ पता है, ए मैट्रिक्स को मैडम इनवर्स लिख सकता हूँ, मैडम इनवर्स। देखो मैडम इनवर्स लिखा, मैडम इनवर्स का मतलब है कि एम तो मॉडल मैट्रिक्स था सर, हाँ एम मॉडल मैट्रिक्स था, एम को सर अपन दो कॉलम लिख सकते हैं sir, x one x two बिल्कुल लिख सकते हैं, X one X two, X one X two लिख सकते हैं दो कॉलम, यस बिल्कुल एक्स वन एक्स टू लिख सकते हैं। क्या था एक्स वन की वैल्यू, एक्स वन की वैल्यू क्या था, एक्स वन की वैल्यू देखो आपके पास एक्स टू तो वन जीरो, तो एक्स वन की वैल्यू वन माइनस वन ले लो, तो वन माइनस वन ले लो, और एक्स टू कितना था वन जीरो, ये ये एम मैट्रिक्स हो गया, यस सर। अच्छा डी मैट्रिक्स क्या होगा सर, डी मैट्रिक्स जो होगा सर वो eigen value sir, lambda one zero zero और लैम्डा टू, क्या क्या आइगन वैल्यूज थे सर, जीरो और वन, तो डायगोनल मैट्रिक्स जो हो गया वो जीरो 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 और ये वन हो गया, ये ये जीरो और वन आइगन वैल्यूज, ये डी मैट्रिक्स हो गया। क्या ऐसा पॉसिबल है कि मैं ए मैट्रिक्स फाइंड आउट कर सकूं? हाँ, अगर मैं ए मैट्रिक्स निकाल लिया, ए मैट्रिक्स अगर मैं निकाल लिया आपके पास देखिएगा ध्यान से, ये एम मैट्रिक्स क्या है, मॉडल मैट्रिक्स है, ये आपके पास जो है ये मॉडल मैट्रिक्स है, एम ये मॉडल मैट्रिक्स है, जो कि आइगन वेक्टर्स जो बने इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स का जो कलेक्शन है ये मॉडल मैट्रिक्स है। और इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स का कलेक्शन का मतलब है एम का डिटर्मिनेंट जीरो नहीं हो सकता, इसका मतलब मॉडल मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट जीरो नहीं हो सकता, नहीं तो इनवर्स कैसे निकलेगा यार। अगर एम ये है तो बताओ इस एम का इनवर्स कैसे निकलेगा सर, एम का इनवर्स निकाल लेते हैं सर, एम का इनवर्स में क्या है, एम का इनवर्स एडजॉइंट ऑफ एम होगा divide by determinant of M होगा। डिटर्मिनेंट ऑफ एम कितना है, बोले वो तो sir one zero zero plus one, one है सर, ठीक है। तो अब एडजॉइंट ही इनवर्स होने वाला, तो एम इनवर्स क्या होगा, एडजॉइंट यार, एडजॉइंट क्या होगा वन जीरो जीरो वन हो जाएगा, और वन माइनस वन कितना होगा, ये माइनस वन हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा वन हो जाएगा सर, बिल्कुल ये एम इनवर्स आ गया। तो एम पता है, एम इनवर्स पता है, और डायगोनल मैट्रिक्स मेरे को पता है क्योंकि आइगन वैल्यूज पता है मेरे को कि आइगन वैल्यूज लैम्डा वन और लैम्डा टू है। अब क्या मैं वो ए मैट्रिक्स फाइंड आउट कर सकता हूँ, ध्यान से देखिएगा सर, मैं ए मैट्रिक्स निकालने जा रहा हूँ, ए मैट्रिक्स निकालने जा रहा हूँ और एम मैट्रिक्स क्या लिख रहा हूँ, जो मॉडल मैट्रिक्स है मैडम इनवर्स में एम मैट्रिक्स कितना लिख रहा हूँ, one minus one, eigen vectors के कलेक्शन से बना था जो वन जीरो, ये एम है। डायगोनल मैट्रिक्स क्या आपके पास zero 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 one, there are two eigen values, एक जीरो था और एक वन था, ठीक है। एम इनवर्स क्या हुआ सर, इसी का एडजॉइंट सर, क्योंकि डिटर्मिनेंट वन था तो ये जीरो वन हो गया और ये माइनस वन और ये वन था, इतना ही था, यस सर। अब मैं इसको अगर सॉल्व करने जाऊं तो क्या होगा, देखो सॉल्व करने जा रहा हूँ, first first row first column sir zero आ जाएगा, first row second column sir one आ जाएगा, second row first column zero आ जाएगा, second row second column sir zero आ गया, ओके। अब देखो zero minus one one one, ठीक है, First row first column one sir, first row second column one sir, second row first column zero, second row second column zero. ये, ये ए मैट्रिक्स आ गया। क्या यही ए मैट्रिक्स क्वेश्चन में गिवन था? हाँ यही गिवन था, यही गिवन था मैट्रिक्स। देखो जरा ध्यान से, दिल बना देता हूँ, देखो दिल बना दिए, देखो ए मैट्रिक्स फाइंड आउट कर लिए। इसका मतलब है कि सर कोई भी मैट्रिक्स फाइंड आउट कर सकते हैं? नहीं, जो डायगोनलाइजेबल होगा, जिस मैट्रिक्स को हम डायगोनलाइजेबल बोलते हैं वही मैट्रिक्स फाइंड आउट किया जा सकता है मैडम इनवर्स से। ये था आपका एम, ये था डी और ये एम का इनवर्स, मैडम इनवर्स से निकाल सकते हैं। एम क्या है? एम जो है वो collection of independent eigen vectors है। डी क्या है? डायगोनल मैट्रिक्स है जो कि आइगन वैल्यू से बना है, और एम इनवर्स एम का इनवर्स है। तो आप एक्चुअल मैट्रिक्स फिर से फाइंड आउट कर लिए, ये देखो एक्चुअल मैट्रिक्स आ गया वन वन जीरो जीरो। ये कंसेप्ट होता है आपके पास। तो बोला जाता है कि अगर ए एग्जिस्ट कर रहा है, अगर ए वही आ गया आपके पास, तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर ये मैट्रिक्स ए डायगोनलाइजेबल होगा। ऐसा करके थोड़ा सा कंसेप्ट डाला मैं। ओके सर, ये तो अच्छा कंसेप्ट था सर, एमडीएम इनवर्स है फाइंड आउट कर लिया। हाँ, इसका मतलब है कि मेरे को अगर आइगन वैल्यूज पता है और मेरे को आइगन वेक्टर्स पता है तो मैं मैट्रिक्स फाइंड आउट कर सकता हूँ। यस, आइगन वैल्यूज पता है और आइगन वेक्टर्स अगर मेरे पास है तो मैं क्या फाइंड आउट कर सकता हूँ पता है? मैट्रिक्स फाइंड आउट कर सकता हूँ। हाँ ओके, ये तो गुड कंसेप्ट है सर। अब देखो आपके पास, मैं आगे बढ़ता हूँ, इस पे वापस आऊंगा, सब में वापस आऊंगा, जितना भी चीज है सब पे वापस आऊंगा। बहुत सारी चीजें मेरे पास कि मैं आइगन वेक्टर्स फाइंड आउट कर सकता हूँ। मैं क्या करता हूँ पता है आपको, मैं पहले आपको दिखाता हूँ कि इसका यूज कैसे आपके पास हो सकता है सर। इस कंसेप्ट को जो आप बता रहे थे, बहुत सारी बातें करने वाला हूँ, बहुत सारी बातें दिख रही होगी आपको, बहुत सारी बातें दिख रही हो, वापस आ जाऊंगा मैं, कोई बात नहीं है। बहुत सारी चीजें बताने जा रहा हूँ इसलिए इतनी सारी चीजें, इसका मतलब इतनी सारी चीजें बताने जा रहा हूँ मैं आपको। हाँ, क्या आपके पास है, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, क्या ये सब कराऊंगा अभी। ये दो हज़ार छह का क्वेश्चन था जो हम ऑलरेडी सॉल्व है, ऑलरेडी सॉल्व है हमारे, हमारे, हमारे नोट्स में ऑलरेडी सॉल्व है, ऑलरेडी सॉल्व है क्वेश्चन, ऑलरेडी सॉल्व है ये क्वेश्चन, सिंपली सॉल्व कर लिए थे हम लोग। अब पता आपके पास क्या है, एक आइगन वैल्यूज दिया एट और फोर, दो आइगन वैल्यूज दे दिए मेरे को एट और four, yes sir. Distinct eigen values है सर, डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है सर, डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है सर, डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है सर। तो डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू क्या क्रिएट करता है sir? Independent eigen vector sir. Distinct eigen value क्या क्रिएट करता है sir? Independent eigen vector sir. Distinct eigen value create the independent eigen vector, दोनों इंडिपेंडेंट है, यस सर। और आपको अगर देखना भी है तो इंडिपेंडेंट है कि नहीं, अगर आपको कभी डाउट भी आ जाए तो आप इसको डिटर्मिनेंट निकालो, कोई इशू नहीं है यार, बहुत क्लियर कट होना चाहिए। ये निकाल दो इसका डिटर्मिनेंट, इसका डिटर्मिनेंट निकालो। अगर मैं चाहता हूँ कि इसका डिटर्मिनेंट निकाल लिया जाए तो ये इसका डिटर्मिनेंट निकालो, सर डिटर्मिनेंट का साइन बना देता हूँ, one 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 minus one, तो डिटर्मिनेंट कितना आ रहा है sir, minus one minus two आ रहा है sir, not equal to zero. तो ये independent, the independent eigen vectors, ठीक है, दिख भी रहा था बट फिर भी अगर ऐसा है आपके पास कि आइगन वेक्टर का कलेक्शन पता है और आपको आइगन वैल्यूज पता है और आपको मैट्रिक्स निकालना है, हम निकाल चुके ऑलरेडी सॉल्व है क्वेश्चन, लेकिन अब आज मैं तरीका चेंज करके बता रहा हूँ कि आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स मेरे को पता है तो मैं मैट्रिक्स ऐसे भी बता सकता हूँ। कैसे बता दोगे सर? वैसे तो यार ये क्वेश्चन बहुत सिंपल था कि आठ और चार बारह देख के मैं डिटर्मिनेंट और ट्रेस से बता सकता हूँ, लेकिन फिर भी मैं मैट्रिक्स फाइंड आउट कर सकता हूँ इसकी हेल्प से। कैसे? मैं एक मॉडल मैट्रिक्स बना सकता हूँ और मैं बना सकता हूँ एक डायगोनल मैट्रिक्स। कैसे? मैं बनाया आइगन वैल्यूज मेरे पास ये we one we to ये है, देखो we one we to से एक मॉडल मैट्रिक्स बन गया। Model matrix for any square matrix is given by, देखो we one we to से एक मॉडल मैट्रिक्स बन गया, यस सर मॉडल मैट्रिक्स बन गया सर, we one we to से बन गया मॉडल मैट्रिक्स, यस सर। और एम, ये मैडम इनवर्स हुआ, एम डी एम इनवर्स, दिखा आपको? Yes sir, M D M inverse, ये डी मैट्रिक्स है, यस। एम मैट्रिक्स ये था आपके पास, कैसे बना था? We one we to से सर, और ये डायगोनल वैल्यू क्या की थी? एट फोर जीरो, तो डायगोनल मैट्रिक्स बना और इस मैट्रिक्स का इनवर्स निकालो। इस मैट्रिक्स का जब आप इनवर्स निकालोगे तो ये एडजॉइंट हुआ और डिटर्मिनेंट माइनस टू था तो डिटर्मिनेंट बाहर लिखा हुआ है। अब देखो इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करो, इससे इसको मल्टीप्लाई करो, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करो, देखो ए मैट्रिक्स आ गया six two two six, option A correct था। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि मेरे पास डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है तो उससे मिलने वाले आइगन वेक्टर्स के कलेक्शन से एक मॉडल मैट्रिक्स बनता है, और अगर मैं इसकी हेल्प से अगर ए मैट्रिक्स निकालना चाहूँ तो बिल्कुल आराम से निकाल सकता हूँ। वैसे तो हम A X equal to lambda X से ही कर लिए थे, बहुत सारे तरीके मेरे पास कर दे के, हम ऑलरेडी सॉल्व है क्वेश्चन आपकी कॉपी में, बट आज मैं बता रहा हूं आपको कि देखो ये मैडम इनवर्स से भी निकल गया ए मैट्रिक्स। मैडम इनवर्स के लिए आपको आइगन वैल्यूज चाहिए और आइगन वेक्टर्स चाहिए। मैडम इनवर्स के लिए आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स चाहिए। ये दो हज़ार छह का क्वेश्चन था, ये दो हज़ार तेरह IT बॉम्बे का क्वेश्चन था। इसमें देखो आपके पास आइगन वैल्यूज पता है, आइगन वैल्यूज पता मतलब मेरे को इससे क्या मिल जाएगा सर? डायगोनल मैट्रिक्स मिल जाएगा। और आइगन वेक्टर्स पता, दोनों आइगन वैल्यूज क्या है सर? डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है सर, डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू। तो देखो आपके पास इससे मेरे को क्या मिल जाएगा, the M matrix, the model matrix मिल जाएगा, एम मैट्रिक्स मिल जाएगा मेरे को, मॉडल मैट्रिक्स मिल जाएगा। तो मेरे को मॉडल मैट्रिक्स मिल गया, मेरे को डायगोनल मैट्रिक्स मिल गया, तो मैं मैट्रिक्स नहीं निकाल सकता क्या? बिल्कुल निकाल सकता हूँ। कैसे? आइगन वेक्टर्स के कलेक्शन से मैं क्या बना लूंगा सर? मॉडल मैट्रिक्स बना लूंगा। देखो मॉडल मैट्रिक्स बन गया eigen eigen values eigen vectors के कलेक्शन से, ओके। और ये आपके पास डी मैट्रिक्स हो गया, ये lambda one lambda two. Eigen values क्या कहते हैं सर? माइनस वन माइनस टू था, इसका इन्वर्स निकालो एम का, एम का इन्वर्स निकाल लिया, डिटर्मिनेंट माइनस वन था, एडजॉइंट किया, डिटर्मिनेंट निकाले, और जब मैं सॉल्व किया तो आंसर आ गया ये सिंपली। इसका मतलब है कि मैडम इनवर्स की हेल्प से आप किसी भी मैट्रिक्स को फाइंड आउट कर सकते हो, सिर्फ आपको उस मैट्रिक्स के आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स दिया होना चाहिए। बट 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 ये तभी वैलिड होगा जब आइगन वैल्यूज डिस्टिंक्ट है, और डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज अगर है आपके पास तो उससे मिलने वाले आइगन वेक्टर्स तो क्या होंगे? इंडिपेंडेंट होंगे। तो सर आप ये कहना चाहते हो कि रिपीटेड आइगन वैल्यूज जब होती है तो उससे आइगन वेक्टर जो मिलते हैं वो इंडिपेंडेंट नहीं होते। नहीं, मैं ऐसा तो नहीं बोला, मैं तो ये बोल रहा हूं कि जो डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज होते हैं उससे मैं हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूं कि इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स मिल जाएंगे। तो सर रिपीटेड से क्या होगा? रिपीटेड से क्या नंबर इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स नहीं मिलते हैं? मैं बुरा, मैं तो ऐसा बोला नहीं। अभी हम यही कंसेप्ट देखने वाले हैं कि जब रिपीटेड आइगन वैल्यूज होती है तब क्या होता है। रिपीटेड आइगन वैल्यूज से इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स का भी कलेक्शन मिल जाता है और डिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स का भी कलेक्शन मिल जाता है। दोनों ही चीजें पॉसिबल होती है एक्चुअली, इसलिए रिपीटेड आइगन वैल्यूज को थोड़ा और फोकस करते हैं, इसलिए एएम और GM के कंसेप्ट को लेके आए थे हम लोग। ठीक है, ये बातें हो गई, ये बातें हो गई, ठीक है। इसलिए मैं दो क्वेश्चन और दिखा दिया जो अगेन ऑलरेडी सॉल्व था। अगर मैं बोलूं कि क्या है, ये अगेन ऑलरेडी सॉल्व है, ये क्वेश्चन आपकी कॉपी में ऑलरेडी सॉल्व है, ऑलरेडी सॉल्व है, यस सर ऑलरेडी सॉल्व है। इतना बेहतरीन पता होना चाहिए, तब आपका कॉन्फिडेंस लेवल ऊपर लेवल पे रहता है कि यस सर बहुत पता है सर हमको, वापस जा रहे हैं हम उस जगह पे। ठीक है, ये तो एप्लीकेशन हो गया मैडम इनवर्स का। ठीक है, चलो अब वापस जा रहे हैं अभी हम लोग, अभी हम अपने पॉइंट्स जमा ही कर रहे थे, बहुत सारे पॉइंट जमा कर रहे थे, तो जाते हैं पीछे जाते हैं अभी हम लोग, फिर वापस आएंगे हम, जो जो हम पढ़ रहे थे बहुत सारी बातें कर देते, आइगन वैल्यूज की बात कर देते। ठीक है, हाँ। बहुत सारा मेहनत करना पड़ा मेरे को, बोला भी पाँच छः दिन का रिसर्च करना पड़ा, तब जाके चीज़ें इतनी आसान हुई। हाँ, हम यहाँ पे थे, ये ए मैट्रिक्स निकाल सकते हैं मैडम इनवर्स से, बता रहा था मैं आपको, यही था, यहाँ मैं बता रहा था ये, यस सर, ये आप बता रहे थे सर, बिल्कुल। देखो मैडम इनवर्स बताया भी मैं। अब देखो ध्यान से समझना, सुनना क्या है, X one X two X three are the linearly independent eigen vector से corresponding to eigen values lambda one lambda two lambda three. तो ये तो डिस्टिंक्ट हो गया, तो ये लीनियरली इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स भी है। और एक ऐसे फाउंड फाइंड आउट की फाउंड आउट किया जा सकता है मैडम इनवर्स से, ये तो आपको पता भी चल गया। और मैं बोल रहा हूँ कि डायगोनल मैट्रिक्स अगर आपको निकालना है तो आप सर एम इनवर्स का मल्टीप्लाई कर दो यार पहले, फिर पोस्ट मल्टीप्लिकेशन एम का कर दो, आ जाएगा डी मैट्रिक्स भी। ये डी आपके पास ये होता है और एम ये होता है। एम और डी के बारे में पूरा पता है, यस सर। हम बोल रहे हैं कि A is diagonalizable if the algebraic multiplicity matches the geometric multiplicity of all eigen values. मतलब हर एक आइगन वैल्यूज के लिए अगर एम और GM की वैल्यू बराबर है, अगर एम और GM की वैल्यू बराबर है तो फिर वो डायगोनलाइजेबल होता ही है। वेरी इंपॉर्टेंट, AM और GM सेम होना चाहिए। वैसे तो इन जनरल हम बोले कि AM की GM की value is always less than equal to AM। अगर सर GM less than AM हो गया तो, अच्छा GM की वैल्यू लेस देन अगर हो गया तो कंसेप्ट क्या था, थोड़ी देर पहले जब हम बात कर रहे थे तो अगर आपको याद होगा कि यार sir GM is always less than equal to AM, ज्यादा तो होता ही नहीं है, तो दो पॉसिबिलिटी हो गई। यस सर दो पॉसिबिलिटी हो गई, क्या क्या सर? एक तो हो गया sir GM less than AM, हाँ, और एक पॉसिबिलिटी हो गई सर GM का AM के बराबर होना। सर GM जब लेस देन AM होता है तो इसको डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज बोलते हैं इसको, the defective eigen values, defective eigen value, ये डिफेक्टिव आइगन वैल्यू होता है आपके पास, ये ये डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज। और डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज के केस में डायगोनलाइजेबल पॉसिबल है क्या? डी पॉसिबल है, डायगोनलाइजेबल पॉसिबल है? Not possible. डी लिख दे रहा हूं मैं बस। एक मैट्रिक्स, कोई मैट्रिक्स को डायगोनलाइजेबल हम बोलते हैं तो क्या वो पॉसिबल है? Not possible, not possible. Diagonalize, diagonalize नहीं कर सकते आप उस मैट्रिक्स को, GM अगर लेस देन AM। अगर GM AM के बराबर है, GM अगर AM के बराबर है यहाँ पे, इसका मतलब है कि जो D होता है आपके पास ये डायगोनल, डायगोनलाइजेशन पॉसिबल है, तो बिल्कुल, तो मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे D पॉसिबल नहीं है और यहाँ पे ये, ये आपके पास होता है दिस वन। इसलिए हम देख लेते हैं आपके पास GM और AM के कंसेप्ट को, दिस वन। हम तो बोले भी क्या देखो जी AM और GM की वैल्यू होगी आपके पास तो कोई बात ही नहीं है, और इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स फिर आपके पास उतने बन जाएंगे। अभी हम देख भी लेते हैं, देखिएगा अभी आप, अभी तो हम यही पढ़ने वाले हैं, ठीक है, इसी के बारे में बात करने वाले हैं, इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो बोला जा रहा है कि in particular if A has n distinct eigen value, अगर ए में डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है तो ए डायगोनलाइजेबल होता है, होता ही है। अगर पता है, अगर मैं बोल दूं कि ए में अगर n number of distinct eigen values है, ए में n number of distinct eigen value, तो उस केस में क्या होता है पता है, अगर पता है आइगन वैल्यूज, अगर डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज का कंसेप्ट है, अगर मेरे पास डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है, concept of distinct eigen value क्या होता है, concept of distinct eigen value क्या होता है, डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू। सर हर एक आइगन वैल्यूज का एक आइगन वेक्टर्स होगा, बिल्कुल सही बोल रहे हो। पता है इसमें क्या होता है, इसमें यह होता है कि डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू होगा तो A M of all lambda is one, yes sir, और हर आइगन वैल्यूज के लिए आइगन वेक्टर्स होगा तो GM is always one. तो यहाँ पे हम AM GM की कोई बात भी नहीं करता है, बोलता भी नहीं है, नहीं तो अदरवाइज तो AM और GM is one. और अगर सर ऐसा है तो फिर AM GM के बराबर हुआ, यस, AM GM के बराबर ही होता है, और, और वैल्यू भी वन, ये भी फिक्स है जब डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज होता है। तो सर तो फिर तो सर ये डायगोनलाइजेबल, डायगोनलाइजेशन जो होता है वो होता है बिल्कुल, तब तो कोई बात ही नहीं है।
तो डायगोनलाइज्ड होगा, यस। इसका मतलब है कि अगर डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है तो ए एम वन होगा, क्योंकि हर एक आइगन वैल्यू एक बार है, हर एक आइगन वैल्यू कर रहे हैं कि इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होगा। ओके, तो फिर तो डायगोनलाइज्ड होगा ही, यस। ए एम और G M is always equal and one, equal भी और वन भी। ओके, इसका मतलब है कि सर हमको रिपीटेड वाले केस में केयर करना है, yes yes yes, repeated case में केयर करना। जब भी आइगन वैल्यूज रिपीट करेगा या तो ये केस होगा या तो ये केस होगा, मतलब ऐसा नहीं कि रिपीट करेगा, अगर रिपीट नहीं कर रहा तब तो फिक्स है, लेकिन रिपीट अगर कर रहा है इसका मतलब लैम्डा अगर आपके पास रिपीटेड है, मतलब अगर मैं बोल दूं कि आइगन वैल्यूज आपके पास रिपीटेड है, तब ये दोनों पॉसिबिलिटी आएगी। एक में आप डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज बोलते हो और एक में आप बोलते हो कि नॉट डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज। तो डायगोनलाइजेबल भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है जब रिपीटेड होगा। जब डिस्टिंक्ट होगा तब तो हंड्रेड परसेंट डायगोनलाइज्ड होगा। ओके, हाँ यही बात करने जा रहे हैं हम। तो this point is very very important कि अगर डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज होगा तो डायगोनलाइजेबल होगा, यस। और अगर आपके पास ए एम और GM की वैल्यू, और इसमें ए एम और GM सेम आता ही है, इसमें कोई इशू भी नहीं है, इसलिए बोल दिया गया कि अच्छा आप अगर थोड़ा सा अगर सोचो कि है कि नहीं तो ए एम और GM को चेक कर लो, ये बोला जाता है फॉर ऑल आइगन वैल्यूज। अच्छा ये थोड़ा सा बता दिया गया कि देखो यार अगर ए डायगोनलाइजेबल मैट्रिक्स है तो पता है आपके पास ए को तो आप लिखते थे मैडम इनवर्स, तो ए स्क्वायर क्या होगा, madam inverse into madam inverse. अगर madam inverse into madam inverse करोगे तो जो एम है, जो एम है ये एम इनवर्स इंटू एम तो वन हो गया, तो M D D M inverse बचा, ये तो वन हो गया, आई मैट्रिक्स हो गया, एम डी डी इनवर्स बच गया। पता डी इंटू डी कितना हो गया, डी स्क्वायर हो गया, तो M D square M inverse हो गया, मतलब ए स्क्वायर की value M M D square हो गया और एम इनवर्स वही बचा, मतलब A square M D square M inverse हो गया। ए क्यूब क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर इंटू ए, ये ए है। अब सोचो फिर से मल्टीप्लाई करें तो एम इनवर्स एम इनवर्स फिर से cancel out, M D square into D M, तो एम डी क्यूब हो गया। इसका मतलब क्या है कि अगर ए अगर डायगोनलाइजेबल मैट्रिक्स है तो पता है ए की पावर के अगर आप लिखोगे तो डायगोनल मैट्रिक्स की पावर के इंटू ये मॉडल मैट्रिक्स है दिस वन, इसका मतलब ए स्क्वायर, तो इसका मतलब है कि sir A square, A square मतलब एम मैट्रिक्स जो मॉडल मैट्रिक्स था और डी का स्क्वायर ये, और ये एम का इनवर्स। अगर A cube, A cube, A cube में एम वही मॉडल मैट्रिक्स और डी का क्यूब और एम इनवर्स, ये ऐसा आप लिख सकते हैं कंटिन्यूअसली। मतलब ए की पावर अगर मैं बोल दूं कि टेन है तो एम डी की पावर भी टेन और एम इनवर्स दिस वन, ये तो बेसिक, इसलिए हम बोलते हैं कि पावर भी फाइंड आउट कर सकते हैं हम लोग, ये ये लिखा था। और अगर मेरे को बात करना है कि अगर मेरे को डी के निकालना है तो बस डी और के को रिप्लेस कर दो आप। अगर आपको लगता है कि डी और एक के को रिप्लेस कर सकते हैं तो डी और के को रिप्लेस कर सकते हैं, सेम आंसर आ जाएगा। इसका मतलब जो आप ए मैट्रिक्स लिख रहे थे मैडम इनवर्स के फॉर्म में, उसमें ए और डी को रिप्लेस कर सकते हैं, यस ए और D can be replaceable. Okay, आप ध्यान से सुनना, वैसे आपको क्लियर तो हो चुका है बट फटाफट मैं बताते जाता हूँ, सब कुछ क्लियर हो चुका है जो जो मैं बोलते जा रहा था। मैं बोल रहा हूँ N cross N matrix is said to be defective. किसी मैट्रिक्स को आप डिफेक्टिव बोल रहे हैं, इसका मतलब है ये फेल कर रहा है N linearly independent eigen vectors के लिए और ये डायगोनलाइजेबल नहीं होगा। तो आप डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज भी इसी केस में होगा, क्योंकि डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज होगा तो n number of linearly independent eigen vectors नहीं होंगे। इसका मतलब किसी मैट्रिक्स को आप डिफेक्टिव उस केस में भी बोलते हो जब उसमें n number of linearly independent eigen vectors नहीं होते, और इसलिए ये डायगोनल, डायगोनलाइजेबल नहीं होता है। तो all defective matrices have the less number of n distinct eigen values, सही बात है भाई, but not all matrices having fewer, uh, less than fewer than n distinct eigenvalues are defective. तो, uh, आपके पास अगर n distinct eigenvalues है आपके पास, अगर n distinct eigenvalues है आपके पास, और अगर उससे कम अगर हमारे पास एक मैट्रिक्स है जिसमें all defective matrices have the less than n distinct eigenvalues, तो बात ओवरऑल अगर मैं कंक्लूड करूं तो कुछ भी नहीं है। इसको, इसको आप कंक्लूजन अगर मान ले कि अगर आइगन वैल्यूज डिफेक्टिव है, इसका मतलब है कि G M less than A M होगा, और अगर डिफेक्टिव नहीं है तो GM AM के बराबर होगा, और वो डायगोनलाइजेबल भी होगा, वो डायगोनलाइजेबल भी होगा जब डिफेक्टिव नहीं होगा आइगन वैल्यूज, जब GM AM के बराबर होगा। वही बातें लिखी गई थी, ठीक है। अब देखिएगा इस वाले पॉइंट्स को कि अगर एक मैट्रिक्स है two one zero two, eigen values two two है, आइगन वैल्यूज ध्यान से देखा जाए तो लैम्डा इक्वल टू टू है। एक मैट्रिक्स है repeated eigen values lambda equal to two, but it's defective because it has only one linearly independent eigen vectors. बोला जा रहा है कि आपके पास ये जो मैट्रिक्स होगा आपके पास डिफेक्टिव होगा आपके पास, क्योंकि इसमें एक ही लीनियरली इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होगा, जबकि इस केस में अगर ध्यान से देखा जाए तो n number of independent eigen vectors नहीं बोल रहे, इस मैट्रिक्स को हम डिफेक्टिव बोल दे रहे हैं क्योंकि आइगन वेक्टर्स इसमें आपके पास टू नहीं है, एन क्रॉस एन है ना, तो इसमें n number of linearly independent eigen vectors नहीं, सिर्फ आइगन वेक्टर्स आपके पास एक ही बनेगा, एक आइगन वेक्टर्स बन रहा होगा वो टू वन जीरो टू में। कैसे टू वन जीरो टू में अगर आपको देखना है, टू वन जीरो टू था आपके पास ये, अगर मैं इसी को सॉल्व करके दिखा दूं कि टू वन जीरो टू में कैसे आप बोल रहे हैं कि डिफेक्टिव है, ये मैट्रिक्स कैसे डिफेक्टिव, अगर आपको ऐसा देखना है कि सर टू वन जीरो टू एक मैट्रिक्स है टू वन जीरो टू, ध्यान देखना मैं जो जो बोलना चाह रहा हूँ, टू वन जीरो टू, आप बोल रहे हैं कि सर ये डिफेक्टिव लिखा हुआ था कि डिफेक्टिव है, हाउ? देखो यार लैम्डा स्क्वायर टू और टू फोर, तो फोर लैम्डा और डिटर्मिनेंट कितना है आपके पास सर फोर सर, कितना हो गया सर लैम्डा माइनस टू का होल स्क्वायर, मतलब, मतलब sir lambda equal to sir two comma two sir, eigen values जो है वो ये। ए एम कितना है सर, ए एम जो है टू लिख सकते हो, एक दो ही तो आइगन वैल्यूज है, तो A M of lambda two is two, एक ही बात है, सीधे ए एम टू लिख दिया तो मल्टीप्लिसिटी जो है वो टू है, ए एम टू है सर लैम्डा इक्वल टू टू के लिए। अच्छा लैम्डा इक्वल टू टू के लिए अगर मेरे को जी एम फाइंड आउट करना है, जी एम फाइंड आउट करना, अगर जी एम की वैल्यू लेस देन ए एम आ गई तो डिफेक्टिव होगा, अगर ए एम मेरे पास टू है तो जी एम की वैल्यू अगर लेस देन ए एम मतलब G M less than two आ गया, GM less than 2 आ गया, तो जो ए मैट्रिक्स होगा उसको आप डिफेक्टिव बोल सकते हो, ठीक है, देखना। और अगर GM 2 के बराबर हो गया तो फिर डिफेक्टिव नहीं होगा, फिर तो कोई बात ही नहीं है। देखिएगा इसी बात को बता रहा हूँ, जब मेरे को GM फाइंड आउट करना होता है तो GM की वैल्यू कितनी होती है? GM की वैल्यू होती है n माइनस आर। एन तो 2 है, ये 2 क्रॉस 2 का मैट्रिक्स है, नंबर ऑफ वेरिएबल इज 2, तो 2 माइनस आर है। अब आर निकालने जा रहे हैं, आर क्या होता है भाई साहब? रैंक होता है ए माइनस लैम्डा आई का। लैम्डा कितना है भैया? सर लैम्डा है सर 2, तो रैंक निकालने वाले हैं ए माइनस टू आई का, ए माइनस टू आई का, ठीक है। ए माइनस टू आई पहले मैट्रिक्स लिख तो दो यार, A minus two I matrix लिख तो दो। ए माइनस टू आई करोगे तो देखो 2 1 0 2 है, और टू आई कितना हो गया? 2 0 0 2। चलो सॉल्व करो, कितना आ रहा है सर? ये आ रहा है सर 0 1 0 0, इतना आ रहा है। ए माइनस टू आई कितना दिख रहा है इसका रैंक? रैंक 0 आ रहा है क्या? नहीं सर, एक नॉन जीरो है ना एक एलिमेंट, तो रैंक 0 नहीं हो सकता। तो रैंक कितना है इसका? रैंक है सर इसका 1, रैंक 1 है, number of non zero rows, ऊपर वाला एक 1 बच गया ना, इसलिए रैंक 1 है सर। तो फिर GM का फॉर्मूला कितना हो गया? अच्छा फिर GM का फॉर्मूला कितना हो गया? GM का फॉर्मूला था n माइनस आर, तो आर कितना आया 1 और एन कितना था 2, 2 माइनस 1 कितना आ गया पता है 1। देखो GM इक्वल टू 1 आ गया। क्या AM GM के बराबर है? नहीं सर, GM तो लेस देन आ रहा है sir, GM sir less than आ रहा है, GM not equal to AM sir, GM less than AM आ रहा है तो डिफेक्टिव होगा। यस यस यस, ये GM 1 आ रहा है और AM की वैल्यू 2 थी, देखो डिफेक्टिव होगा, यही मैं बोल रहा कि डिफेक्टिव है। और इसी को बोल दिया जाता है कि जब आइगन वैल्यूज जो होती है, ये आइगन जो वैल्यूज होती है ये डिफेक्टिव होती है आपके पास, जिन आइगन वैल्यूज के लिए AM और GM की वैल्यू सेम नहीं होती है, तो फिर डिफेक्टिव आइगन वैल्यूज भी बोला जाता है, उस मैट्रिक्स को डिफेक्टिव बोला जाता है। The defective matrix, defective eigen values, defective eigen values, defective matrix, yes, क्योंकि AM और GM की वैल्यू सेम नहीं है। ये देखो आपके पास फॉर्मूले से, और GM क्या आपके पास? Number of independent eigen vectors corresponding to eigen values. Lambda equal to 2 के लिए number of independent eigen vectors is 1, GM is 1। तो देखो इस वाले में ना आइगन वेक्टर्स निकालते ही नहीं अपन, सिर्फ n minus two, n minus R करके हम सिर्फ बता देते हैं कि किसको क्या आंसर चाहिए। इसका मतलब है कि इससे क्या निकल रहा है, इससे GM, GM जो रिप्रेजेंट करता है रिपीटेड आइगन वैल्यूज के लिए इसका कंसेप्ट पावरफुल बन जाता है। इसलिए हम ये मल्टीप्लिसिटी का कंसेप्ट यूज करते हैं for the repeated eigen values. जब रिपीटेड आइगन वैल्यूज नहीं रहते तो फिर हमको AM और GM इंट्रोड्यूस करने की जरूरत ही नहीं है, बिकॉज बोथ आर वन। लेकिन जैसे ही जैसे रिपीटेड आइगन वैल्यूज आते हैं ये दोनों इंट्रोड्यूस हो जाते हैं, AM और GM। बोले इससे तो आप बता दो कि इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स कितने होंगे। यस ओके, तो आइगन वेक्टर्स आपके पास 1 ही होगा लैम्डा इक्वल टू 2 के लिए। अगर मैं आइगन वेक्टर्स निकालना चाहूँ तो मेरे को A X equal to lambda X calculate करते आता, तो उसका इशू नहीं था, वो मेरे को कैलकुलेट करना आता है। ओके सर, और जब G M equal to 1 बोलते हो आपके पास तो आइगन वेक्टर्स आपके पास 1 ही आएगा, फिर लैम्डा इक्वल टू 2 के लिए आप जब सॉल्व करोगे तो भी। Okay, how to check whether the matrix is diagonal, diagonalizable और नॉट।
जो मैं बताया हूं फिर से उसी की बात करते, फिर से उसी की बात, आराम से देखते जाना। अगर कोई बोल रहा है कि आपको चेक करना है तो सबसे पहले देखो कि मैट्रिक्स में डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है क्या। केस वन बोल रहा है the matrix है डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू, तब तो कोई सबसे सिंपलेस्ट केस, सिंपल केस हो गया। तो क्यों सर सिंपल केस हो गया? अरे यार सिंपल केस कैसे ना हो, क्यों? क्योंकि जब डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है तो फिर क्या होगा, जब डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू तो डायगोनलाइजेबल तो होना ही है। क्यों? Distinct eigen values implies the linearly independent eigen vectors. Yes, eigen vectors can form a basis. तो जो आइगन वेक्टर्स आपके पास जो बनेंगे आपके पास वो लीनियरली इंडिपेंडेंट होगा, उसको बोल देते हैं कि बेसिस, इस बेसिस आपके पास है। जैसे मैं बेसिस ऑफ वेक्टर स्पेस बताया था तो आप बोल देते हैं कि eigen vectors can form a basis, ठीक है। तो अब मैं इसका मतलब ये हुआ कि अगर इंडिपेंडेंट, अगर आपकी अगर डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है तो क्या बिना सोचे समझे आप एएम और GM बोल सकते हो कि बराबर होंगे? हाँ, एएम और GM की वैल्यू वन होगी, कोई इशू ही नहीं है इसमें तो। It's very very simple, diagonalizable हो गई। जैसे मैं बोल दूं कि टू वन जीरो थ्री है, इसका आइगन वैल्यूज कितना आ रहा है सर? इसका आइगन वैल्यूज टू कॉमा थ्री आ रहा है। ये फिर सॉल्व करने की जरूरत नहीं, हमने को पता ही है कैसे, यही से देख सकते हैं अपन। क्या लैम्डा स्क्वायर दो और तीन पाँच, तो फाइव लैम्डा और सिक्स इक्वल टू जीरो, ये आ गया equation, second order equation, lambda two lambda three है ये। अब ये डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है तो इसके करस्पॉन्डिंग जो आइगन वेक्टर्स होंगे वो भी डिस्टिंक्ट आइगन वेक्टर्स होंगे, मतलब लीनियरली इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होंगे। Okay, this matrix is diagonalizable. Yes, ये बात तो हमको पता चल गई सर। ओके, तो लिखा हुआ है कि ए डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू से ये डायगोनलाइजेबल होगा। डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू से इंश्योर करता है कि इसमें enough linearly independent eigen vectors होंगे जो कि डायगोनलाइजेबल करने के लिए जरूरी होंगे। इसमें जीरो इशू होना चाहिए किसी को भी। एक और एग्जांपल ले लिए, one zero two zero seven two zero zero nine, upper triangular matrix बन रहा है, एक अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बन रहा है। एक अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में क्या होता है सर? अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं one seven three nine. Okay, all the eigen values of matrix are distinct, सबके आइगन वैल्यूज जो है वो डिस्टिंक्ट है। देखो वन सेवन और नाइन, इसका मतलब है कि मैं बोलूं ए एम कितना है, तो भैया हर आइगन वैल्यूज डिस्टिंक्ट है तो ए एम वन ही होगा, और हर एक आइगन वैल्यूज का एक आइगन वेक्टर्स होगा तो GM भी वन होगा, तो A M equal to G M ही होता है डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज के लिए। इसकी बात ही नहीं करते लोग, इसलिए ये आपको देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज में इस कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस करने की नीड नहीं होती। तो बोला जा रहा है कि ऑल आइगन वैल्यूज डिस्टिंक्ट है तो आइगन वेक्टर्स जो इससे मिलेंगे वो लीनियरली इंडिपेंडेंट होंगे और इसमें कोई इशू ही नहीं होगा और ये डायगोनलाइजेबल होगा। ओके, केस टू क्या है? केस टू है कि matrix has repeated eigen values. जब मैट्रिक्स में रिपीटेड आइगन वैल्यूज होते हैं, यही से स्टोरी चालू होती है और यही से इंट्रोड्यूस हुआ एएम और GM आपके सिंप्लीफिकेशन के लिए। Okay, when matrix has repeated eigenvalues, diagonalizability depends on the algebraic and geometric multiplicity of these eigenvalues. इस बात पे डिपेंड करेगा कि AM और GM क्या है। AM क्या होता है आपको पता है? नंबर ऑफ टाइम्स AM पता है आपको? यस सर। GM पता है? AM और GM फिर से डिफाइन किया गया, पता है आपको।
अगर मैं बोल रहा हूं कि कोई मैट्रिक्स को डायगोनलाइजेबल होना है तो उसके लिए एएम और GM की वैल्यू बराबर होना चाहिए, यही लिखा है इस पूरे पैराग्राफ में, सब आपको पता है। एएम पता है आपको, GM पता है, और एएम GM के बराबर होना चाहिए अगर डायगोनलाइजेबल आपको चाहिए कि एक मैट्रिक्स डायगोनलाइजेबल हो। ओके सर, जब रिपीटेड रूट्स होंगे, ठीक है, केस नंबर टू था। अब टू वन जीरो टू है, आइगन वैल्यूज टू टू है, बता चुका हूं, फास्ट बता रहा हूं इसलिए। आइगन वैल्यूज टू है तो एएम कितना हो गया सर, एएम तो टू हो गया सर इसका, यस। अब अगर GM निकालना है तो GM एन माइनस, ये रैंक निकाल लो यार, ए माइनस लेमडा आई का, यस सर, ए ये है, ए माइनस लेमडा आई कितना होगा, ए माइनस लेमडा आई ये होगा। अब अगर मैं बोलूँ इसका रैंक कितना है तो रैंक तो वन ही हो गया, इसका रैंक कितना हो गया, रैंक तो वन हो गया ना यार, रैंक इज वन, एक नॉन जीरो एलिमेंट है तो रैंक मिनिमम वन, तो GM की वैल्यू कितना हो गया टू माइनस वन, तो GM वन है। अब सोचो एएम इसका टू था और GM इसका वन है, तो GM less than AM है, AM not equal to GM, इसका मतलब है कि ये डायगोनलाइजेबल फॉर्म नहीं कर सकता, नहीं कर सकता है, डायगोनल, डायगोनलाइजेबल मैट्रिक्स नहीं है जो मैट्रिक्स ए है। तो अगर आप इसको बोलोगे कि मैट्रिक्स डायगोनलाइजेबल है क्या, तो हम बोलेंगे नहीं है, हम बोलेंगे नहीं है, क्योंकि इसमें number of independent eigen vectors उतना ही होना चाहिए था, number of independent eigen vectors कितने होना चाहिए था, उतना ही होना चाहिए था। क्यों सर? इसलिए क्योंकि ये ना मॉडल मैट्रिक्स, ये मैडम इनवर्स नहीं बना पाएगा। सर मैडम इनवर्स क्यों नहीं बना पाएगा? अरे यार एम मैट्रिक्स जो होना चाहिए वो टू क्रॉस टू का बनना चाहिए, टू क्रॉस टू का बनना चाहिए, एक एक्स वन और एक एक्स टू, ये टू क्रॉस टू का बनना चाहिए। लेकिन यहाँ पे तो एक्स वन और एक्स टू एक ही आ गया आपके पास, एक्स वन एक ही एग्जिस्ट कर रहा है और एक्स टू एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, एक ही आइगन आपके पास, तो कहाँ ये स्क्वायर मैट्रिक्स बनेगा? एक ही तो आइगन वेक्टर्स आपके पास आएगा। ये जो GM है वही तो आपके पास आइगन वेक्टर्स, आइगन वेक्टर्स निकाले नहीं अपन, आइगन वेक्टर्स हम निकाले नहीं, नहीं तो पता है आपके पास मॉडल मैट्रिक्स बन नहीं सकता है। अगर आपको लैम्डा इक्वल टू टू के लिए अगर आपको लग रहा है कि सर एक बार आइगन वेक्टर्स निकाल दो ना सर, अच्छा आइगन वेक्टर्स निकाल दो बोल रहे हो, तो यार आइगन वेक्टर्स निकालने जाऊंगा तो क्या होगा, A X equal to lambda X, lambda कितना है सर, टू है सर, तो टू एक्स कर दूं मैं, हाँ सर। ए कितना भैया, ए है सर टू वन, हाँ देख लो ध्यान से, जीरो टू, चलिए लो एक्स वाई, हाँ क्या लिखूं sir, two x two Y, ठीक है चलो लिख देता हूँ two x two y, solve कर रहे हैं अपन sir, two x plus y equal to two x sir, सही है, और सर सेकंड वाला sir two y equal to two y, ऐसे आ रहा है, हाँ सर। ध्यान से अगर देखा जाए तो सेकंड तो सही है, इसका कोई यूज भी नहीं है। पहले वाले में देखो two x two x cancel out हो गया, तो वाई की वैल्यू कितना आ रहा है सर, वाई की वैल्यू तो जीरो आ गई, तो एक्स क्या हो गया, एक्स सर एनी वैल्यू मतलब के, तो आइगन वेक्टर्स कितना आ गया सर, एक्स वन आ रहा है सर के जीरो, सर के जीरो, के को कोई भी वैल्यू पुट कर लो सर, वन पुट कर लेते अच्छा लगता है सर, वन जीरो, पता सिर्फ वन जीरो आया, और कहाँ आया, और कुछ तो आया नहीं, सर और कुछ? हाँ बस वन जीरो आया, तो फिर मॉडल मैट्रिक्स बना क्या? एम मैट्रिक्स एक स्क्वायर मैट्रिक्स होता है, एम मैट्रिक्स जो होता है वो स्क्वायर मैट्रिक्स होता है भैया, तो कहाँ एम मैट्रिक्स एक मॉडल मैट्रिक्स बनेगा? नहीं बन रहा है। मॉडल मैट्रिक्स जो होता है वो सेट ऑफ आइगन वेक्टर्स होते हैं, और सेट ऑफ आइगन वेक्टर्स उतने होना चाहिए जितना एक स्क्वायर मैट्रिक्स का ऑर्डर था। टू क्रॉस टू अगर एक स्क्वायर मैट्रिक्स है तो मॉडल मैट्रिक्स भी टू क्रॉस टू का होना चाहिए। इसका मतलब N number of linearly independent eigen vectors के कलेक्शन से बनता है मॉडल मैट्रिक्स। कहां बनेगा? नहीं बन रहा ना। तो जब बन नहीं रहा तो फिर आप ए मैट्रिक्स की बात कहां कर सकते हो? क्या मैडम इनवर्स से निकाल सकते हो आप? नहीं, मॉडल मैट्रिक्स ही नहीं बना आपका। ओके, इसलिए हम बोलते हैं कि ये डायगोनलाइजेबल नहीं है। ओके, क्लियर रहना चाहिए आपको। ओके, हर एक आइगन वैल्यूज के लिए आपके पास इंडिपेंडेंट होना चाहिए। तो लैम्डा इक्वल टू टू के लिए वन जीरो है, तो इसके लिए भी वही आ रहा है, दोनों के लिए। दोनों के लिए अगर ये दो आ जाते कलेक्शन में तब गजब बात हो जाती, तब तो आप बोल देते कि ठीक है फिर तो डायगोनलाइजेबल है। ये क्लियर रहना चाहिए। इसलिए किसी को बोला जाए कि यार क्या बेहतरीन हो आप, और कोई बोले नहीं सर इतना बेहतरीन भी नहीं हूं, अच्छा हूं बस, तो भैया फिर आप एएम और GM के कंसेप्ट को समझ लो, काम आएगा आपके फिर। ठीक है। Algebraic multiplicity does not matches the geometric multiplicity for all eigenvalues, hence the matrix is not diagonalizable. ठीक है, ये बात सही है, यस, ये बात सही है, yes. By the concept of eigenvectors, ये देखो कैलकुलेट भी किया गया, देखो कैलकुलेट भी किया गया, देखो के जीरो, देखो आइगन वेक्टर सिर्फ इतना ही आ रहा था, इतने ही आ रहा था, बता चुका हूं मैं, इसमें सॉल्व था, मेरे को नहीं पता था, मैं सॉल्व कर दिया इसको। तो हमारे पास दो लीनियरली इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स नहीं आए, दो लीनियरली इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स नहीं आए कलेक्शन में, इसलिए मॉडल मैट्रिक्स नहीं बना। ओके, तो फिर कैसे पॉसिबल था, इसलिए एम और GM देख लिया। अब देखो one zero one, one zero two zero, ये अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है। ठीक है, कितना आइगन वैल्यू है सर, वन टू टू, आओ भैया, lambda equal to one, lambda equal to two और थ्री, ये आपके पास। फॉर लैम्डा इक्वल टू वन के लिए हमको देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लैम्डा इक्वल टू वन जो है वो रिपीटेड है क्या नहीं है। लैम्डा इक्वल टू जीरो के लिए एम कितना है, वन है। लैम्डा इक्वल टू वन के लिए जो लैम्डा इक्वल टू वन है उसके लिए GM भी वन होगा, GM भी उसके लिए वन होगा, याद रखिए GM भी उसके लिए वन होगा। अगर लैम्डा इक्वल टू वन के लिए आप देख रहे हो तो एम और GM सेम है, इसमें कोई इशू नहीं है। इसका मतलब है कि क्या डायगोनलाइजेबल हम बोल देंगे, नहीं नहीं, अभी टू के लिए देखना होगा। हम डिस्टिंक्ट जो रिपीटेड आने के बाद अब ये वन है, सिंगल है, तो हम वन के लिए देखने की जरूरत ही नहीं पड़ती, हम टू के लिए देखने जाते हैं। वन के लिए इशू नहीं होगा। देखो वन के लिए एम कितना है, वन है। अच्छा वन के लिए अगर आपको GM कैलकुलेट करना है, वन के लिए देखो ये ये डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है वन, तो इसके लिए GM भी वन ही होगा। देखो लिख दिया गया है सर, ये थोड़ा सा अगर निकालते तो अच्छा, आप लैम्डा इक्वल टू वन के लिए GM निकालना चाहते हो, सपोज करो GM for lambda equal to one के लिए आप GM निकालना चाहते हो, मान लेते मान लेते GM equal to lambda equal to one के लिए निकालते। GM क्या होता है भैया? सर GM होता है sir n minus r. N कितना है? N three sir, three cross three, तो थ्री माइनस आर सर, और आर क्या है sir? Rank sir, A minus lambda I. Lambda कितना है? वन है। तो सर इस ए में से अगर मैं माइनस कर दूं, क्या माइनस कर दोगे? माइनस कर देता हूं sir, A minus lambda I solve करने जाता हूं मैं, ए माइनस लैम्डा आई, एक मैट्रिक्स निकाल लेता हूं, ए क्या था, ए ये है यार one zero one, one zero one, zero two zero, हाँ, और जीरो जीरो टू, ये, ये है माइनस लैम्डा आई, हाँ लैम्डा आई मतलब लैम्डा कितना था टू, लैम्डा की वन, वन, वन के लिए था, तो one zero zero, zero one zero और जीरो जीरो वन, यही है। कितना मैट्रिक्स बचा सर, मैट्रिक्स बचा सर जीरो जीरो वन, हाँ, फिर जीरो वन जीरो और जीरो जीरो वन, यही बचा। ये ए माइनस लैम्डा आई। पता है इसका अगर मेरे को रैंक फाइंड आउट करना है तो सर इसका डिटर्मिनेंट निकालो सर, उसी से पता चल जाता है। ए माइनस लैम्डा का डिटर्मिनेंट, इसको निकाल लो लास्ट वाले को, ये सर रैंक निकाल, यहाँ से निकालना वन, कितना हो गया सर जीरो माइनस जीरो, तो जीरो आ गया। अच्छा अगर जैसे ये जीरो आ गया इसका मतलब इसका रैंक कितना हो गया सर थ्री क्रॉस थ्री है, जीरो नहीं होता तो रैंक थ्री हो जाता, तो sir two sir, number of non zero rows आपके पास इसमें से माइनस कर दो तो लास्ट वाला जीरो हो जाएगा। वैसे भी स्क्वायर मैट्रिक्स में रैंक देखना is very simple. Sir rank one क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि किसी भी टू क्रॉस टू का अगर मैं फाइंड आउट कर रहा हूँ, इस टू क्रॉस टू का माइनस आपका आ रहा है क्या जीरो, सबका माइनस जीरो है क्या हर टू क्रॉस टू का? नहीं सर इसका नहीं है सर, तो फिर रैंक इज टू, तो rank A minus lambda I. अब मैं रैंक फटाफट बताते जा रहा हूँ क्योंकि रैंक पहले ही पढ़ चुके, तो rank is two. Rank three, three क्यों नहीं हुआ? थ्री इसलिए नहीं हुआ क्योंकि डिटर्मिनेंट जीरो अगर नहीं आता तो थ्री होता। सर टू हुआ, थ्री से कम होगा ये कंफर्म था। वन क्यों नहीं हुआ? वन के लिए all two cross two minus zero होना चाहिए। ये देखो आपके पास तो रैंक टू आ गया। तो अभी मैं बोल रहा था कि GM कितना होगा सर, GM था थ्री माइनस आर, अच्छा तो कितना आया GM सर थ्री, और आर कितना आया टू आया, तो GM कितना आया GM is one. मैं यही तो बोल रहा हूँ कि एएम और GM वन ही आएंगे। देखो GM वन लिखा है, एएम वन लिखा हुआ है, लैम्डा इक्वल टू वन के लिए। इसको चेक करने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। हमको देखना था लैम्डा इक्वल टू टू के लिए, हमको किसके लिए देखना पता है, एएम और GM का कोई इशू नहीं है। जब आपके पास एक आइगन वैल्यूज जो है वो रिपीट भी नहीं कर रहा है, जो रिपीटेड आइगन वैल्यूज उसको देखो लैम्डा इक्वल टू टू के लिए सर दो बार सर ए एम टू है भैया। अब मेरे को GM निकालना है लैम्डा इक्वल टू टू के लिए, तो GM निकालना है तो एन तो थ्री है और रैंक निकालना है तो फिर मैं टू पुट करूंगा। देखो ए माइनस लैम्डा आई और लैम्डा टू पुट कर रहा हूँ, दिख रहा है आपके पास A minus lambda, lambda two put कर रहा हूँ। एन की वैल्यू मेरे को पता है कि एन की वैल्यू थ्री है और आर मेरे को निकालना है। जैसे ही मैं पुट किया टू माइनस लैम्डा आई, देखो आपके पास पूरा जीरो जीरो हो गया। पता है आपके पास रैंक कितना आ रहा है, रैंक वन आ रहा है। देखो ना पूरा आपके पास हर माइनस टू क्रॉस टू का जीरो है या number of non zero rows आपके पास एक ही है। तो देखो आपके पास लैम्डा कितना आया, मतलब ये रो की वैल्यू कितना आया, रो की वैल्यू सर वन आ रहा है। तो GM कितना आएगा थ्री माइनस वन, तो GM कितना हुआ टू। अब एएम भी टू था और GM भी टू था। देखो एएम और GM दोनों टू है। अगर एएम और GM अगर आपके पास बराबर है, जब लैम्डा इक्वल टू वन था उसमें तो डाउट ही नहीं था, no doubt lambda equal to one के लिए, क्योंकि वो एक ही आइगन वैल्यू है, उसमें तो एएम GM दोनों वन आना ही था। अगर लैम्डा इक्वल टू टू था, रिपीटेड आइगन वैल्यूज में कुछ भी हो सकता है, GM के वैल्यू लेस देन भी हो सकती है और बराबर भी हो सकती है, बट अगर ये बराबर आ गया इसका मतलब क्या है, मैट्रिक्स डायगोनलाइजेबल है अगर एएम और GM है। इसलिए हम रिपीटेड आइगन वैल्यूज को देखने जाते हैं बस, इसलिए रिपीटेड आइगन वैल्यूज को देखने जाते हैं। ओके सर, Distinct eigenvectors, if the matrix is diagonalizable, there will be complete set of linearly independent eigenvectors. Distinct eigen values होता तो ये ज्यादा सही होता है, तो आइगन वैल्यूज के लिए था, ठीक है। Some of the eigen values are repeated, अगर कुछ अगर आइगन वैल्यूज रिपीटेड है तो number of linearly independent eigen vectors will equal to the dimension of the matrix. ये अगर होगा आपके पास तभी पॉसिबल है, ठीक है, कि मैट्रिक्स का जो डायमेंशन उसके बराबर अगर होगा, मतलब रिपीटेड अगर आइगन वैल्यूज है, अगर रिपीटेड आइगन वैल्यूज है उसके बाद भी ऐसा हो सकता है कि number of linearly independent eigen vectors उतना ही आए जितना डायमेंशन ऑफ द मैट्रिक्स है। अब आपके पास अगर मैं बोलूं कि total number of independent eigen vectors कितने हैं, तो total number of independent eigen vectors कितने होंगे पता आपको? एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री। ये मॉडल मैट्रिक्स बन जाएगा इसमें, तभी तो पता आपके पास एक्स वन किसके कारण आएगा सर? एक्स वन जो आएगा वो लैम्डा इक्वल टू वन के कारण आएगा, और एक्स टू और एक्स थ्री किसके कारण आएंगे पता है? एक्स टू और एक्स थ्री ये लैम्डा इक्वल टू टू के कारण। Sir lambda equal to two के कारण दो आइगन वेक्टर्स क्यों आएंगे भैया? GM टू आया ना, GM कितना आया लैम्डा इक्वल टू टू के लिए? GM की वैल्यू जो थी, GM की वैल्यू लैम्डा इक्वल टू वन के लिए कितना आया था? GM वन आया था, तो वन इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स, ये आ गया एक्स वन। और GM इक्वल टू टू किस लैम्डा इक्वल टू टू के लिए GM कितना आया? टू आया, तो नंबर ऑफ आइगन वेक्टर्स कितने हुए GM की वैल्यू के बराबर, मतलब दो आइगन वेक्टर्स, ये x two x three. Total set कितना हुआ? थ्री क्रॉस थ्री का, तो मॉडल मैट्रिक्स बन गया, डायगोनल, डायगोनलाइजेबल है। तो ये हमको क्लियर रहना चाहिए कि अगर जितना एक स्क्वायर मैट्रिक्स का डायमेंशन है, मतलब order of the matrix N, उतना ही अगर आपके पास सेट बन जा रहा है n linearly independent eigen vectors का, तो फिर तो डायगोनलाइजेबल हो गई। तो उतना हम बात करने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। जो रिपीटेड आइगन वैल्यूज है उसमें GM और एम चेक करने चले जाओ, उससे अपना काम हो जाता है, क्योंकि आंसर वही होगा। देखो ध्यान से, अब देखो आपके पास ये three one zero zero three zero zero three, अच्छा क्वेश्चन दिख गया तो ये तो गुड एग्जाम्पल। इसमें देखो आपके पास आइगन वैल्यूज, ये अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बन रहा है, यस सर। आइगन वैल्यूज कितना है? थ्री थ्री थ्री। इसका एम कितना है भाई साहब? सर एम तो थ्री है सर, बहुत सही, एम थ्री है। एम कितना है? बोले थ्री है सर। अच्छा GM निकालना तो क्या होगा सर? GM निकालना है तो सर क्या होगा sir? N minus sir three minus R sir. अच्छा लैम्डा इक्वल टू थ्री के लिए मैं अभी रैंक निकालने जा रहा हूँ, तो A minus lambda I, A minus lambda I लिखा हुआ है, दिख रहा है आपको? लैम्डा थ्री पुट कर दो, पता है कितना आ गया? ये आ गया। इसका रैंक कितना दिख रहा है सर? रैंक तो वन दिख रहा है सर, इसके कारण rank one sir, number of non zero rows एक ही है, रैंक आता है सर अपने को, उसमें इशू नहीं है, तो रैंक वन है। तो GM कितना आ गया सर? GM तो सर दो आ गया, GM दो आ गया सर। एम कितना था sir? GM lambda equal to three के लिए GM टू आ गया। अच्छा GM टू आ गया और एम कितना था सर? एम तो थ्री था सर, और GM, GM जो है वो तो टू आ गया। इसका मतलब है एम और GM तो सेम नहीं हुए, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये मैट्रिक्स डायगोनलाइजेबल नहीं है। यस सर, ये मैट्रिक्स तो डायगोनलाइजेबल नहीं है।
इसका मतलब ये हुआ कि मल्टीपल डिस्टिंक्ट आइगन वेक्टर्स जो होते हैं, डिस्टिंक्ट बोलने का मतलब ही नहीं है, आप इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स बोल सकते हो, the multiple, multiple eigen vectors, distinct independent eigen vectors बोल सकते हो। सेम आइगन वैल्यूज के लिए पॉसिबल है, यस सर, इतना हमको दिख रहा है। इसका मतलब है कि आइगन वेक्टर्स कितने निकलेंगे, इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स दो सर, ओनली दो, ओनली दो। क्यों सर? GM टू निकला सर, GM की वैल्यू टू है, इसका मतलब है कि सर एक्स वन और एक्स टू निकलेगा सर, ये ओनली एक्स वन और एक्स टू। इसका मतलब है मॉडल मैट्रिक्स में कितना चाहिए, थ्री क्रॉस थ्री चाहिए sir. Model matrix X one X two X three है, थ्री क्रॉस थ्री के लिए, लेकिन आएगा कितना, एक्स वन आएगा, एक्स टू आएगा और एक्स थ्री नहीं आएगा, सिर्फ दो ही आइगन वेक्टर्स आएंगे, जबकि हर एक आइगन वैल्यू से थ्री थ्री थ्री, तीन जो है आपके पास वो रिपीट कर रहा है तीन बार, लेकिन जब मैं आइगन वेक्टर्स निकालूंगा, इसलिए थ्री क्रॉस थ्री में आइगन वेक्टर्स कैलकुलेट करना लोगों के लिए टफ हो जाता है। थ्री क्रॉस थ्री में आइगन वेक्टर्स कैलकुलेट करना टफ हो जाता है, पता आपको। अब देखो आपके पास जीरो वन जीरो है, अगर मैं बोलूँ कि सर अगर सच में सॉल्व करते तो क्या होता, अच्छा सच में सॉल्व करते तो क्या होता, ये देखो three one zero zero three zero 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 three है, ये मैट्रिक्स है आपके पास, देखना ध्यान से। थ्री क्रॉस थ्री में व्यक्ति आइगन वेक्टर्स कैलकुलेट करने चल जाए तो उसकी जान निकलना चालू हो सकती है, वो डरना भी चालू हो सकता है। थ्री वन जीरो था, जीरो थ्री जीरो और क्या था, zero zero three sir, zero zero three, ये ए मैट्रिक्स है। अब देखना A X equal to lambda X, lambda कितना आता है थ्री, तो A X equal to three X है, कर रहा हूँ देखना ध्यान से। ए कितना भैया three one zero zero three zero और जीरो जीरो थ्री, सही है। X Y Z, X Y Z, ठीक है। Three X three Y three Z, three X three Y three Z. अच्छा इसमें कैलकुलेशन बढ़ जाता है थ्री क्रॉस थ्री में। अब सोचो क्या आएगा सर, थ्री एक्स आएगा, हाँ, plus Y equal to three X आएगा। इसी को सॉल्व करता हूँ पहले। सर ये तो वाई जीरो आ गया, बिल्कुल सही, वाई जीरो आ गया। सर दूसरा इक्वेशन क्या आ रहा है, दूसरा, ये पहला इक्वेशन था, दूसरा इक्वेशन क्या आ रहा है सर, दूसरा इक्वेशन आ रहा है three Y equal to three Y, तो सही तो है, वाई तो जीरो था ही, तो कोई इशू नहीं है इसमें। और तीसरा क्वेश्चन आ रहा है three Z equal to three Z, ये, ये भी सही है, तो ट्रू है, इसमें कोई इशू नहीं है, ट्रू तो रहेगा ही, बट पहले इक्वेशन से वाई जीरो मिल गया। अब पहले इक्वेशन से वाई जीरो मिल गया तो पता है एक्स वन की वैल्यू एनी वैल्यू हो सकती है, एक्स वन को के मान लो, वाई की वैल्यू जीरो है, और एक्स और जेड को मान लो आप, जेड को मान लो के टू। पता आपके पास रिजल्ट कितना है, कैसे लिखते हैं इसको, अच्छा कैसे लिखते हैं इसको, इसको लिखते हैं ऐसे, एक्स वन के, के वन जीरो और ये के टू, एनी वैल्यू था ना, इसको कैसे लिखते हैं पता है, के वन वन जीरो जीरो K two zero zero one. Fix value सिर्फ आपके पास बीच वाली वैल्यू है, सिर्फ दो ही पॉसिबिलिटी है के वन और के टू को लेके। तो नंबर ऑफ आइगन वेक्टर्स कितने होंगे पता है? दो। ये number of independent, number of eigen vectors, number of independent eigen vectors कितने हैं आपके पास? दो। ये यही था GM, इसलिए हम GM बात कर लेते हैं और इतना टफ हम सोचते नहीं है, बाकी इतना कोई टफ नहीं है, लेकिन फिर भी ये GM की वैल्यू टू है, इसलिए हम डायरेक्ट ही बात कर लेते हैं। पता आपके पास ये डायगोनलाइजेबल कब होता? जब आपके पास आइगन वेक्टर्स तीन आते। अगर सर ये जीरो नहीं आता और K one K two K three आ जाता तो K one K two K three आ जाता तो क्या बात है, फिर तो तीन हो जाते। अगर सपोज करो if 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 x equal to K one मतलब एनी वैल्यू, वाई भी एनी वैल्यू आ जाता और जेड भी एनी वैल्यू, पता एक्स क्या होता सर? के वन, हाँ, के टू और के थ्री, ये आता आपके पास। पता है कितने आइगन वेक्टर्स है ये? तीन है सर। सर तीन कैसे सर? ये देखो ऐसे लिखते हैं अपन, लिखना है आपको। तो इसमें क्या है, स्टूडेंट थोड़ा सा डर जाता है कि यार सर इतना नहीं लिखते आता है सर मेरे को। ये पता है इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स कितने हैं? थ्री इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स है, थ्री इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स। ये GM की वैल्यू थ्री है, इसलिए अपन GM निकाल के ज्यादा हैप्पी रहते हैं। ये देखो आपके पास ऐसा आ जाता, अगर ऐसा होता तो ऐसा आया था, इसलिए दो ही था आपके पास। और हमको ये सब निकालने की जरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि हम एएम और GM का कंसेप्ट जानते हैं, इसलिए हम सीधे GM पे आ जाते हैं। ये मतलब होता है GM इक्वल टू टू का। निकाल के भी दिखा दिया मैं तो क्वेश्चन में। अच्छा हाँ निकाल के दिखा दिया। और ये डायगोनलाइजेबल था नहीं था सर, नहीं था ये। तो एएम और GM की वैल्यू बराबर नहीं थी, इसलिए नहीं था ये। ये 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 निकाला भी गया इसमें, ये देखो निकाला भी गया। पी और क्यू में के वन और के टू लिखा है, पी और क्यू लिखा है, इट्स ओके। अगर मैं आपको दिखाऊं, देखो आपके पास एक और अगर एग्जांपल यहीं पे ले लूं, एक एग्जांपल ऐसे आपके लिए ले लेता हूं। क्या पता मैंने एक मैट्रिक्स ए लिया वन जीरो जीरो, आइडेंटिटी मैट्रिक्स ले रहा हूँ। ये देखो सर, तो डायगोनल मैट्रिक्स है, इसमें लैम्डा की वैल्यू कितना है सर? लैम्डा तो दिख गया सर हमको, डायरेक्ट ही दिख गया वन वन वन। आओ ए एम कितना है sir? A M sir lambda equal to one के लिए एम थ्री है सर। अच्छा अब अगर आपको GM निकालना है तो सर GM निकालना है सर तो N minus R sir, N कितना है three, three minus R sir, three minus R, okay. R की वैल्यू, आर की value sir rank sir, rank A minus three I sir, lambda I, A minus three I. अच्छा ए माइनस थ्री आई करूँ, A minus lambda equal to one ना, लैम्डा तो वन है, थ्री आई क्यों होगा आई।
लैम्डा वन है ना, ए माइनस लैम्डा आई तो ए माइनस आई। सोचो अगर मैं ए माइनस आई कर दूं तो सर क्या होगा? Sir A minus I, A भी तो आई है और ए माइनस आई तो सर पूरे जीरो हो जाएंगे। बिल्कुल सही, पूरे जीरो हो जाएंगे। क्या हुआ सर, रैंक कितना आया इसका? सर ए माइनस आई का rank sir, sir zero sir, rank zero होता है ना नल मैट्रिक्स का, तो GM कितना होगा sir? GM N minus R था सर, आर तो जीरो आ गया तो थ्री माइनस जीरो, पता है GM कितना आ गया सर? GM थ्री आ रहा है। AM कितना था सर? AM भी थ्री था, तो ये डायगोनलाइजेबल है कि नहीं सर? ये तो डायगोनलाइजेबल है सर, बिल्कुल पता कर ली इतने कम देर में, डायगोनलाइजेबल है ये सर। अच्छा हाँ, इसका मतलब ये हो गया कि अगर आपको एग्जाम्पल ऑफ डायगोनलाइजेबल बोलना है कि example of example of diagonalizable matrix, तो आप तो ये बोल सकते हो कि सर मैं टू क्रॉस टू का एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स लिख देता हूँ, ये होगा? बिल्कुल होगा सर। सर मैं तो सर थ्री क्रॉस थ्री का लिख देता हूँ। इसका मतलब ये हुआ कि जो आइडेंटिटी मैट्रिक्स होते हैं वो डायगोनलाइजेबल होते हैं। बिल्कुल सर, इवन सर आप फोर क्रॉस फोर का लिख दो, इसमें ए एम जी एम की वैल्यू सर बराबर आएगी, ये ये सब डायगोनलाइजेबल होंगे। ओके सर, इसका अगर आप आइगन वेक्टर सच में निकालते हैं, अच्छा इसका आइगन वेक्टर्स में सच में निकालता लैम्डा इक्वल टू वन के लिए, हाँ निकाल के दिखा सकता हूं मैं आपको कि sir A X equal to lambda X, और लैम्डा की वैल्यू कितना था, वन था, तो A X equal to X because lambda is one. ठीक है, ए मैट्रिक्स कितना है सर? आई मैट्रिक्स है one zero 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 one zero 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 one. क्या है? X Y Z, X Y Z. इधर भी क्या होगा सर? एक्स वाई जेड। पता पहला इक्वेशन क्या आएगा सर? पहला इक्वेशन आ रहा है एक्स इक्वल टू एक्स, सही तो बात है। दूसरा equation sir y equal to y, third sir z equal to z. पहले इक्वेशन में एक्स इक्वल टू एक्स, दूसरे से y इक्वल टू वाई, थर्ड से जेड इक्वल टू जेड। इसका मतलब है एनी वैल्यू, हाँ एनी वैल्यू, एनी वैल्यू तीनों की एनी वैल्यू। तो पता आपके पास क्या आ गया? Eigen vectors X one, K one, K two और के थ्री। अच्छा एक नॉर्मल स्टूडेंट इसको देख के तीन आइगन वेक्टर्स नहीं बोल सकता है कि n number of linearly independent eigen vectors है, उसके लिए आसान नहीं होता है कि इसको देख के वो बोल दे कि सर तीन आइगन वेक्टर्स है, और तीन आइगन वेक्टर्स वो ऐसा लिख दे कि सर मैं तो बोल रहा हूं सर कि के वन लिख दूं वन जीरो जीरो, अच्छा के टू लिख दूं zero one zero, K three लिख दूं sir zero zero one. Even मैं अगर बोल दूं कि क्या मैं इन वेक्टर्स को, अगर मैं बोल दूं कि आपके पास ये जो वेक्टर्स है अगर मैं बोल दूं कि एक्स वेक्टर आपके पास क्या क्या है, अगर मैं बोल दूं कि क्या क्या वेक्टर्स है आपके पास, तो मैं बोल सकता हूं कि कलेक्शन में आपके पास ये है, ये एक्स वन आ गया वन जीरो जीरो लिख लो आप, एक्स टू लिख लो जीरो वन जीरो, और एक्स थ्री लिख लो। ये सब इंडिपेंडेंट है, यस सर ये इंडिपेंडेंट है, ये लिख लो independent X one X two, ये सही आंसर। ये इतना कोई निकालना नहीं चाहता, इसलिए फिर ए एम जी एम के कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस किया गया, नहीं तो हम तो आइगन वेक्टर्स भी निकाल लिए। देखो नंबर ऑफ आइगन वेक्टर्स कितने, तीन है। इसका मतलब है कि सर जो आइडेंटिटी मैट्रिक्स होते हैं वो डायगोनलाइजेबल होते हैं। यस यस, यही तो मैं बोल रहा हूँ कि डायगोनलाइजेबल होता ही है। तो आपके पास की पॉइंट ये हो गया कि रिपीटेड आइगन वैल्यूज जो होते हैं वो गारंटी नहीं देते कि आइडेंटिकल आइगन वेक्टर्स होंगे। डिपेंड करेगा आपके पास कि आइगन वेक्टर्स आपके पास लीनियरली इंडिपेंडेंट आ रहे हैं या नहीं आ रहे, इस बात पे डिपेंड करेगा, इसलिए हम GM कैलकुलेट करते हैं। तो सिर्फ जो डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज होते हैं वही गारंटी देते हैं कि उससे बनने वाला जो सेट होगा वो इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर का सेट होगा। जो रिपीटेड आइगन वैल्यूज होते हैं उसके कारण आपके पास आने वाला जो सेट है, जो आइगन वेक्टर्स जो आपके पास आएंगे वो इंडिपेंडेंट या डिपेंडेंट कितने भी हो सकते हैं। ठीक है, यही तरह से बात कर रहा हूं जब रिपीटेड आइगन वैल्यूज होते हैं तो। Okay, suppose we have two cross two matrix, matrix have two distinct eigenvalues corresponding to each eigenvalues we will get different eigenvectors. ये टू क्रॉस टू का डिफरेंट मैट्रिक्स ले लोगे और आइगन वैल्यूज अगर मैं टू डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज ले लूंगा तब तो कोई इशू नहीं है, इसमें तो कोई इशू ही नहीं है, ये बात तो हमको पहले से भी पता है। Sir null space of any matrix क्या होता है? अच्छा, the null space of any matrix is a set of all vectors in the above case we will get two eigen vectors. इसका मतलब है कि नल स्पेस हम बोलते हैं जो मॉडल मैट्रिक्स होता है, जो मॉडल मैट्रिक्स होता है जो आइगन वेक्टर से मिलकर बना होता है उसको हम बोलते हैं नल स्पेस। नल स्पेस किसको बोल रहे हैं हम लोग? किसी भी मैट्रिक्स का एक, एक, एक ऐसा मैट्रिक्स जो किससे मिलकर बना हुआ है, सेट ऑफ ऑल वेक्टर्स, और आइगन वेक्टर्स बोलना है तो आइगन वेक्टर्स। इसका मतलब ये हो गया कि अगर मैं बोलूं कि आइगन वेक्टर्स, टू आइगन वेक्टर्स मेरे पास है टू क्रॉस टू का, तो null space of the matrix हो सकता है। इसका मतलब ये हो गया, जैसे अगर मैं आपको सेट बोल दूं, कैसे इसको क्या मैं नल स्पेस बोल सकता हूं? जैसे ये एक्स आपके पास आ गया, अगर मैं बोल दूं कि देखो यार ये एक्स है, एक मैट्रिक्स है X one one zero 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 one zero और ये कितना है zero zero one, this one, ये this the null space, तो इसको हम बोल देते हैं आपके पास नल स्पेस, ये ये null space of the matrix. तो the null space of any matrix is the set of all vectors. ये इसका मतलब ये हुआ कि ये जो आपके पास है ये set of all vectors X one X two X three, इसी को आप नल स्पेस बोलते हैं, ये नल स्पेस बोलते हैं इसी को, ये द नल स्पेस।
और dimension of null space is three, x one x two x three. तो इसी को हम नल स्पेस बोल देते हैं, जो आइगन वेक्टर्स के कलेक्शन से बनता है आपके पास। एक्स आपके पास है, इसमें थ्री आइगन वेक्टर्स है, एक दो तीन, तो जो आपके पास आइगन वेक्टर्स के कलेक्शन से बन रहा है इज द नल स्पेस. और डायमेंशन ऑफ नल स्पेस यहाँ पे हम बोल सकते हैं, डायमेंशन ऑफ नल स्पेस अगर मेरे को बोलना है तो मैं बोल ही सकता हूँ कि x one x two x three three, ठीक है। तो एक टर्मिनोलॉजी था आपके पास कि null space of any matrix is the set of all vectors in the जो भी मैट्रिक्स आपके पास फॉर्म बन रहा है, ठीक है। तो टर्मिनोलॉजी है ये नल स्पेस का terminology, terminology for the null space. तो नल स्पेस हम आइगन वेक्टर्स के जो कलेक्शन से बना है या जो मॉडल मैट्रिक्स बना आपके पास, तो मॉडल मैट्रिक्स में जो कॉलम्स है, जो कलेक्शन है वेक्टर्स का, वही नल स्पेस है। ओके, अब मैं एक एग्जांपल ले लिया कि यार मेरे को एक, ए की पावर फोर फाइंड आउट करना है और ए जो है वो मैडम इनवर्स है और एम की वैल्यू ये है, ये आई, हमको पता है ये कहाँ से बना होगा, ये आइगन वेक्टर से बना होगा, एक्स वन एक्स टू मान लेते हैं, ये आइगन वेक्टर दे दिया गया है, डी मैट्रिक्स ये है, ये लैम्डा वन लैम्डा टू है, ये भी हमको पता है आइगन वैल्यूज है। तो कैसे आपके पास हम फाइंड आउट कर सकते हैं ए की पावर फोर अगर मेरे को ये दिया है तो। अच्छा ये दिया है तो देखो यार ए होता है मैडम इनवर्स, एम ये है, डी है, ए की वैल्यू ये है, ए की पावर फोर निकालना तो क्या होगा सर, डी की पावर फोर होगा, बिल्कुल सही, ए की पावर फोर। पता है जो डायगोनल मैट्रिक्स होता है उसकी पावर फोर क्या होता है, आइगन वैल्यूज की पावर फोर, वन, वन का पावर फोर कर लो और वन बाई टू का पावर फोर कर लो तो वन बाई सिक्सटीन आ गया, मतलब डी की पावर फोर तुरंत निकल गया। अच्छा डायगोनल मैट्रिक्स की पावर में कुछ इशू ही नहीं है, आइगन वैल्यूज का सिर्फ उतना कर लो पावर। अच्छा तो फिर ए क्या हो गया, ए हो गया, ए ये था, ए की पावर फोर क्या हो गया, एम, डी की पावर फोर एम इनवर्स, तो डी की पावर फोर तो तुरंत निकल गया। अब एम क्या है, ये है, और अब एम का डिटर्मिनेंट निकालो आप और एम का इनवर्स निकालिए, तो एम का डिटर्मिनेंट निकल गया और एडजॉइंट जैसे ही मैं किया, जैसे ही मैं एडजॉइंट किया आपके पास तो एम इनवर्स निकल गया, निकल गया भाई। फिर क्या हो गया, ये एम मैट्रिक्स है, ये डी की पावर फोर है क्योंकि ए की पावर फोर निकालना है आपको, और ये एम इनवर्स है। फिर मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ फर्स्ट टू का, जब मैं मल्टीप्लाई कर लिया तो एम डी की पावर फोर हो गया और एम इनवर्स बाजू में था, मल्टीप्लिकेशन यार। फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लिया तो दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद ये आ गया, तो ए की पावर फोर हम फाइंड आउट कर लिए, ए की पावर फोर फाइंड आउट कर लिए। देखो ध्यान से, इसका मतलब ये पावर भी निकाला जा सकता है। इसका मतलब कल मेरे को कोई बोल दे कि यार मेरे पास आइगन वैल्यूज कल को दे दे, मेरे को बोल दिया जाए कि एक मैट्रिक्स है, मेरे को कल ऐसा कोई क्वेश्चन दे सकता है, ऐसा दिया नहीं अभी तक, कल कोई बोल दे कि यार आइगन वैल्यूज है लैम्डा इक्वल टू वन और लैम्डा इक्वल टू टू है, there are two eigen values है, और आइगन वेक्टर्स का कलेक्शन भी दे दे मेरे को। मेरे को बोल दे कि यार एक आइगन वेक्टर्स मेरे पास जो है एक्स वन जो है वन जीरो है और एक्स टू जो है ये वन जीरो है और एक्स टू जो है ये, जीरो वन है, ये दे दिया मेरे को, ठीक है। अब बोले कि क्या है, वेक्टर्स दे दिया मेरे को, आइगन वेक्टर्स दे दिया, दो आइगन वैल्यूज दे दिया मेरे को, और मेरे को बोल रहा है कि ए की पावर क्यूब निकालो उस मैट्रिक्स का, ए की पावर क्यूब निकालो। तो ए की पावर क्यूब निकाला जा सकता है। ए की पावर क्यूब क्या होगा सर, एम मैट्रिक्स इससे बनेगा एक्स वन एक्स टू से, डी क्यूब बनेगा और एम का इनवर्स बनेगा, दिस वन। और डी क्यूब क्या होगा, ये वन टू से, डी क्यूब क्या होगा, डी क्यूब जो होगा, डी मैट्रिक्स कितना होगा सर, वन जीरो जीरो टू। अरे डी क्यूब कितना होगा, अच्छा डी क्यूब क्यूब हो जाएगा, डायगोनल जो एलिमेंट है, वन का क्यूब वन जीरो और टू का क्यूब एट, वन जीरो जीरो एट, बस सॉल्व कर लेंगे अपन। एक एग्जाम्पल जस्ट मैं बोला, तो इसका मतलब है कि मैं पावर फाइंड आउट कर सकता हूँ अगर मेरे को आइगन वैल्यूज दे दिया गया और आइगन वेक्टर्स दे दिया गया, क्योंकि डायगोनल मैट्रिक्स का पावर इज वेरी सिंपल। ठीक है सर, ये मैं बता रहा था। अब देखो आपके पास दो हज़ार एक में आईआईटी कानपुर से जो क्वेश्चन आया आपके पास क्या था, बोला कि नेसेसरी कंडीशन क्या होना चाहिए डायगोनलाइज्ड एक मैट्रिक्स को करना है तो बोले कि इसके all eigen values should be distinct. ये तो बहुत ही सही बात है, क्योंकि आइगन वैल्यूज डिस्टिंक्ट होंगे तो आइगन वेक्टर्स भी डिस्टिंक्ट होंगे, बिल्कुल सही बात है। फिर बोला कि eigen vector should be independent, eigen vectors अगर इंडिपेंडेंट है तब तो कोई बात ही नहीं है, अगर आइगन वेक्टर्स इंडिपेंडेंट, क्योंकि कंसेप्ट यही था कि आइगन वेक्टर्स आपके पास ऑल इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स जो होंगे वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए और n linearly independent eigen vectors होना चाहिए, तो हम बोल देते हैं कि डायगोनलाइज्ड होगा। लेकिन पहला भी सही है कि अगर आइगन वैल्यू सब डिस्टिंक्ट है तो ऑटोमेटिकली सेकंड वाला भी होगा। थर्ड बोला all eigen value should be real, eigen values की क्या वैल्यू है उस पर डिपेंड नहीं करता। नेक्स्ट है the matrix is non singular. कौन सा मैट्रिक्स, जिस मैट्रिक्स की बात कर रहे हैं डायगोनलाइज की, मतलब अगर मैं ए मैट्रिक्स की बात कर रहा हूं और ये मैडम इनवर्स है, एम डी एम इनवर्स, ये एम डी एम इनवर्स, तो सर हम तो बोले थे सर कि जो एम मैट्रिक्स है सर वो नॉन सिंगुलर होना चाहिए। हाँ, क्योंकि इसका डिटर्मिनेंट जीरो कैसे हो सकता है एम मैट्रिक्स का, क्योंकि अगर एम मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट जीरो तो लीनियरली इंडिपेंडेंट कहाँ होगा, तो एम मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट कभी जीरो नहीं हो सकता मॉडल मैट्रिक्स का, तभी तो इनवर्स निकलता है यार। तो सर द मैट्रिक्स नहीं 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 नहीं, ये मैट्रिक्स क्या बोल रहे हैं, तो मैट्रिक्स की बात कर रहा है, जिस मैट्रिक्स के डायगोनलाइज की बात कर रहे हैं, दिस मैट्रिक्स मतलब A matrix, this one A, ये ये ए की बात चल रही है, ये ए की बात ये पूछ रहा है। एम मैट्रिक्स तो यार आपके पास नॉन सिंगुलर होता ही है, एम मैट्रिक्स तो नॉन सिंगुलर होता ही है, मॉडल मैट्रिक्स ये तो नॉन सिंगुलर होता ही है, इसमें तो कोई बात ही नहीं है। तो कभी कभी हम ना समझते नहीं है कि कोई क्या बोल रहा है, कोई क्या पूछ रहा है, हम क्या जानते हैं, सामने वाला क्या पूछ रहा है। नॉन सिंगुलर होता है, इसमें कोई इशू नहीं है। ये जो बोल रहा है ये इसकी बात कर ही नहीं रहा है, ये तो नॉन सिंगुलर होता ही है। बात चल रही है एक मैट्रिक्स की डायगोनलाइज होने की बात, वो मैट्रिक्स क्या वो नॉन सिंगुलर होता है। तो सबसे इंटरेस्टिंग बात की वो जो मैट्रिक्स होता है इसकी कोई कंडीशन नहीं होती है, वो मैट्रिक्स सिंगुलर भी हो सकता है, वो मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर भी हो सकता है, उस मैट्रिक्स की कोई कंडीशन नहीं हो सकती है। इसका मतलब है कि ए अगर आप बोल रहे हो कि मैडम इनवर्स है ये, और आप बोल रहे हो कि ए मैट्रिक्स क्या होगा, तो इसका डिटर्मिनेंट जीरो भी हो सकता है और इसका determinant not equal to zero भी हो सकता है। ए मैट्रिक्स की कोई कंडीशन नहीं होती भाई, सिंगुलर और नॉन सिंगुलर। तो the matrix is non singular, नहीं नहीं ऐसा कोई कंडीशन ही नहीं होता कि सिंगुलर या नॉन सिंगुलर। तो ए और B correct, C wrong, D wrong. A matrix की कोई कंडीशन नहीं होती है।
इस बात को हमको क्लियर रहना चाहिए। अच्छा, की पॉइंट में आपके पास फिर लिखे कि matrix is singular if and only zero is this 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 one of its eigen value. अगर कोई मैट्रिक्स सिंगुलर है तो एक आइगन वैल्यू तो जीरो हो गई। सपोज करो एक एग्जांपल लिया मैं, ये सिंगुलर मैट्रिक्स है, ये देखो सिंगुलर मैट्रिक्स है, ये सिंगुलर मैट्रिक्स है ना आपके पास, देखो ना ध्यान से, क्योंकि डिटर्मिनेंट आपके पास जीरो, ए मैट्रिक्स की बात कर रहा हूँ, ए का डिटर्मिनेंट कितना आ रहा है सर, जीरो आ रहा है, तो सिंगुलर मैट्रिक्स हुआ, देखो सिंगुलर मैट्रिक्स हुआ ये। अब, अब आपके पास इसको अगर मैं, ये आपके पास है, ये, ये, ये डायगोनलाइजेबल है, ये डायगोनलाइजेबल है, ये सिंगुलर मैट्रिक्स है। ये आपके पास देख रहे हो, ये देखो आपके पास ये भी सिंगुलर मैट्रिक्स है, लेकिन ये डायगोनलाइजेबल नहीं है, ये भी सिंगुलर मैट्रिक्स है, ये, ये सिंग-, ये, ये सिंगुलर मैट्रिक्स दिख रहा है, यस, ये भी सिंगुलर मैट्रिक्स है, ये singular matrix, both are singular matrix, but ये डायगोनलाइजेबल है और ये डायगोनलाइजेबल नहीं है। इसका मतलब है इसका कोई लेना देना नहीं है। सिंगुलर मैट्रिक्स, अगर सिंगुलर मैट्रिक्स है तो डायगोनलाइजेबल भी हो सकता है, नॉन डायगोनलाइजेबल भी हो सकता है। सिमिलरली नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होगा तब भी। इसका मतलब है कि ए मैट्रिक्स की कोई कंडीशन नहीं है, ए मैट्रिक्स की कोई कंडीशन नहीं होती है। सर ये कैसे पता चला सर कि ये डायगोनलाइजेबल आपके पास होगा और ये नहीं होगा आपके पास, ये क्योंकि देखो आपके पास दो डिस-, देखो इसमें देखो क्या आ रहा है आपके पास, आइगन वैल्यूज क्या आ रहा है इस वाले में देखो सर वन और जीरो, हाँ इसके आइगन वैल्यूज क्या है सर जीरो वन, तो डिस्टिंक्ट तो हुआ यार, yes sir distinct eigen value हुआ, और क्या, तो पता चल गया है तो हाँ सर इसका आइगन वैल्यूज कितना आ रहा है इसका सर जीरो कॉमा जीरो, ये रिपीटेड है सर, तो ए एम कितना हुआ इसका, ए एम टू आ रहा है सर, इसका ए एम टू है। जी एम निकालना है तो, अच्छा GM निकालना है तो, तो sir G M sir N minus R sir, N कितना है टू है, तो two minus R sir, yes. अब सोचो एन की वैल्यू टू थी और देखो टू माइनस आर है, अब आर की वैल्यू अगर मेरे को फाइंड आउट करना तो A minus lambda I, R की वैल्यू मेरे को फाइंड आउट करना है, आर की वैल्यू मेरे को फाइंड आउट करना है तो rank of A minus lambda I, जब मैं ए माइनस लैम्डा आई कर रहा हूँ, लैम्डा जीरो भी है, लैम्डा जीरो भी है तो जब माइनस करूंगा तो ए ही बचेगा क्योंकि लैम्डा जीरो है, तो यही मैट्रिक्स बचेगा जीरो वन जीरो जीरो। पता है इसका रैंक कितना आएगा सर, इसका रैंक तो वन आ जाएगा, हाँ लैम्डा जीरो है यार, तो ए माइनस लैम्डा आई ए ही होगा, तो ए बना दिया मैं, आर की वैल्यू कितना आ गया देखो ना, रैंक जीरो तभी होता है जब पूरे एलिमेंट जीरो होते हैं, तो सर आर की वैल्यू वन है, रैंक वन है, तो पता है टू माइनस वन कितना हुआ, तो सर GM की वैल्यू वन आ रहा है सर, वही तो बोल रहा हूँ, GM की वैल्यू वन आ रहा है। एम कितना था सर, एम की वैल्यू टू था, जब एम की वैल्यू टू, GM की वैल्यू वन, दोनों नॉट इक्वल टू है, GM छोटा है, तो ये डायगोनलाइजेबल नहीं है, जबकि दोनों ही सिंगुलर मैट्रिक्स है। इसका मतलब है कि जिस मैट्रिक्स के बारे में बात चल रही है वो मैट्रिक्स का बिहेवियर कुछ भी हो सकता है, याद रखेंगे आप। ओके, क्वेश्चन नंबर 351, ये था 1992 का क्वेश्चन। कंसिडर मैट्रिक्स पी, एक मैट्रिक्स पी है जिसकी आइगन वेक्टर्स गिवन है are the multiples of one four. One four multiples इसका मतलब वन फोर ये आपके पास है, मल्टीपल्स है तो टू का मल्टीप्लाई कर दो तो टू एट, या फिर थ्री का मल्टीप्लाई कर दो तो थ्री ट्वेल्व, ये मल्टीपल्स है, ठीक है। ये और आपके पास टू ही आपके पास दिख रहा है, तो मान लेते हैं कि टू क्रॉस टू का एक मैट्रिक्स होगा पी, और आइगन वेक्टर ही आपके पास, तो मान लेते हैं कि वन फोर टू और उसका मल्टीपल से वेक्टर था मल्टीपल था वन फोर और टू फोर, तो मान लेते हैं कि पी आपके पास सपोज करो let P equal to two cross two का मैट्रिक्स एक, यस सर, और उससे बनने वाला जो आइगन वेक्टर्स है ये मान लेते हैं कि भैया ये आपके पास है वन फोर और टू और एट, ये क्योंकि बोला था मल्टीपल्स है वन फोर का, ठीक है। बोला कि P does not have an inverse, P does not have an inverse ऐसा बोल रहे हैं, तो P जिसका इनवर्स नहीं होता आपके पास का मतलब है तो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स हुआ। मैं बोल रहा हूँ कि हमारे पास P को लेके कोई डिस्कशन नहीं है कि वो सिंगुलर होगा कि नॉन सिंगुलर होगा। P का डिटर्मिनेंट जीरो हो सकता है, इसका मतलब फिर उसका इनवर्स नहीं होगा। P का डिटर्मिनेंट नॉट जीरो हो सकता है तो फिर उसका इनवर्स होगा। तो ये कोई कंडीशन नहीं है P से रिलेटेड कि जो मैट्रिक्स है उसका इनवर्स होगा कि नहीं होगा। अगर वो सिंगुलर है तो नहीं होगा और नॉन सिंगुलर है तो होगा। तो वो मैट्रिक्स क्या हो सकता है, सिंगुलर भी हो सकता है, नॉन सिंगुलर भी हो सकता है। हाँ, ध्यान देना है सब चीजों पे। फिर P can not be diagonalised. अब अगर आपके पास आइगन वेक्टर्स अगर डिपेंडेंट बना दिया गया, डिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स है, देखो ना, अब देखो ये मॉडल मैट्रिक्स है, अगर मैं बोलूँ कि क्या मैट्रिक्स है तो ये तो सर मॉडल मैट्रिक्स हो गया, ये देखो मॉडल मैट्रिक्स हो गया, एम मैट्रिक्स हो गया, यही हो गया ना आइगन वेक्टर से। तो एम का डिटर्मिनेंट कितना आ जाएगा सर, एम का डिटर्मिनेंट तो जीरो आ जाएगा, तो कहाँ डायगोनलाइजेबल होगा आएगा, ये तो आइगन वेक्टर्स ही डिपेंडेंट बना दिए, तो ये P can not be diagonalise, सही बात बोल रहे हैं। P has a repeated eigen vectors. देखो अगर आइगन वैल्यूज दो टाइप के होते हैं, तो रिपीटेड या तो डिस्टिंक्ट, अगर डिस्टिंक्ट होते तो कभी ये डिपेंडेंट नहीं होता है। इसका मतलब है डिपेंडेंसी सिर्फ एक ही केस में आ सकती है जब रिपीटेड आइगन वैल्यूज होंगे। क्यों सर? अरे रिपीटेड आइगन वैल्यूज में ऐसा नहीं होता कि आइगन वेक्टर्स डिपेंडेंट होते हैं, आइगन वेक्टर्स जो है वो डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट कुछ भी हो सकते हैं। तो दो टाइप के आइगन वैल्यूज की पॉसिबिलिटी, या तो रिपीटेड या तो डिस्टिंक्ट। डिस्टिंक्ट में हंड्रेड परसेंट श्योर है हम कि भैया आइगन वेक्टर्स डिपेंडेंट हो नहीं सकते, खत्म बात होगी, बचा सिर्फ रिपीटेड। तो रिपीटेड में ही आइगन वेक्टर डिपेंडेंट हो सकते हैं, इसलिए ये आपके पास ऑप्शन सही हो सकता है। तो टू एंड थ्री, तो two and three D answer. ऐसे क्वेश्चन कहाँ बनेंगे अगर किसी को नहीं आता होगा तो उसको तो समझ ही नहीं आएगा कि क्या क्या बोल रहा है कोई, ये क्या लिखा है, P does not have an inverse, और सर क्या बोल रहा है, फिर पता चला कि P को ले लिया कि हाँ सही तो बोल रहा है, इनवर्स नहीं होगा क्योंकि ये तो डिपेंड, अरे कोई कुछ भी अच्छा बोल कुछ रहा है, देख कुछ रहे हो, लिखा कुछ है, इस चीज को समझना है कि मैट्रिक्स पी की कोई कंडीशन नहीं होती। मतलब जिस मैट्रिक्स के बारे में बात चल रही है कि वो डायगोनलाइजेबल होगा कि नहीं होगा, उस मैट्रिक्स, वो मैट्रिक्स में भी सिंगुलर में भी non singular, don't worry for that, okay. तो ठीक है, अब ये क्वेश्चन पूछा था दो हज़ार तेईस का, इस साल का क्वेश्चन। क्या पूछा है इस क्वेश्चन में? इस क्वेश्चन में ये बोला कि यार दो मैट्रिक्स है पी और क्यू, और आइगन वैल्यूज पी का भी उतना ही और क्यू का भी इतना ही है, मतलब वन वन टू टू है। तो टू के लिए तो मैं चेक करने नहीं जाऊंगा, there is no need for checking the A M and G M for lambda. अगर मैं बोल दूं कि चलो सर लैम्डा इक्वल टू टू के लिए बताओ क्या होगा, लैम्डा इक्वल टू टू के लिए बताओ क्या होगा, ए एम क्या होगा बताओ, ए एम वो तो वन ही है, हाँ सही है। GM कितना होगा सर? GM कैसे बताएंगे, कैसे नहीं बता पाएंगे, इतना तो पढ़ा चुका हूं मैं। एक ही आइगन वैल्यू से आपके उसके लिए एम और GM, तो सर एम और GM तो वन ही होगा सर, जो एक आइगन वैल्यूज होगी, बिल्कुल सही। तो इसके लिए चेक करने की नीड नहीं, हमको पता है एम और GM सेम है। हर, हर आइगन वैल्यूज के लिए एम और GM सेम होगा तो ही डायगोनलाइजेबल होगा भैया। तो मैं वन, ये वन के लिए चेक करने जाऊंगा, तो लैम्डा इक्वल टू टू के लिए तो कोई इशू नहीं है, तो देयर इज नो इशू। तो इसके लिए हमको चेक करने की कोई जरूरत ही नहीं है, no issue, no issue with this value, with this value, okay. तो ओवरऑल क्या चेक करना है सर, लैम्डा इक्वल टू वन के लिए। अच्छा लैम्डा इक्वल टू वन पे क्या है? अच्छा लैम्डा इक्वल टू वन पे अगर मैं ध्यान से देखूं कि लैम्डा इक्वल टू वन पे क्या है, तो lambda equal to one comma one है ना सर, तो ए एम कितना हुआ सर? ए एम तो टू हो गया। GM sir, GM calculate करने जा रहे हैं, GM कैलकुलेट करने जा रहे हैं। क्या होता है GM? सर GM होता है एन माइनस आर। एन कितना है? एन तो थ्री है सर, और आर, आर हम निकालेंगे ना सर, एक पी मैट्रिक्स है उसके लिए आर निकालेंगे, तो ठीक है निकालेंगे फिर अपन। तो मैं बोल रहा हूं जब आप निकालने जा रहे हो तो P माइनस लैम्डा आई, ये P माइनस लैम्डा आई, और ये थ्री क्रॉस थ्री का यार, और थ्री क्रॉस थ्री का सीधे डिटर्मिनेंट निकालो तो रैंक निकालना आसान होगा। P minus lambda I, lambda की वैल्यू कितना है? वन है, तो फोर माइनस वन थ्री हो गया, माइनस टू और टू हो गया। P माइनस लैम्डा आई कर रहा हूँ, वेयर लैम्डा इज वन, तो ये डायगोनल से माइनस होंगे फोर, ये और ये, ये तो सब सेम रहेंगे, सिक्स, ये कितना हो गया माइनस फोर सर, ये कितना फोर, ये थ्री, ये माइनस टू और ये three minus one two sir. ये सर ये तो आइडेंटिकल है सर, फर्स्ट और थर्ड रो बिल्कुल, आर वन और आर थ्री तो आइडेंटिकल है सर, हाँ तो डिटर्मिनेंट तो जीरो ही हो गया, हाँ डिटर्मिनेंट जीरो हो गया। और सर ये वाला भी जीरो आ रहा है, तो इसका मतलब है कि मैं किसी भी टू क्रॉस टू का माइनस निकालूंगा तो भी जीरो आ रहा है। इसका मतलब ध्यान से देखो आर टू की वैल्यू कितना है, are to की वैल्यू है टू आर वन, हाँ मतलब अगर मैं इसको ध्यान से सॉल्व करूं तो क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं सर, क्या three minus two two two, ये भी जीरो कर दूं, हाँ ये भी जीरो कर दूं, हाँ कर दो आप, तो रैंक कितना आ गया? अच्छा rank R, rank of P minus lambda I, P matrix है ना इस बार, तो सर रैंक आ रहा है sir one, sir rank is one, number of non zero rows, एक ही रो है, बाकी दोनों जीरो हो रहे हैं। सर अगर मेरे को नहीं दिखता जल्दबाजी में तो, अच्छा जल्दबाजी में नहीं दिखता और सर मेरे को सिर्फ डिटर्मिनेंट निकालता तो डिटर्मिनेंट तो जीरो आ जाता। हाँ अगर आपको नहीं दिखता जल्दबाजी में और आपको रैंक बताना है तो भैया अगर आपको रैंक निकालना है, रैंक फाइंड आउट करना है इसका रैंक, तो रैंक फाइंड आउट करना है तो पहले तो आप इसका डिटर्मिनेंट निकालते हैं कि P माइनस लैम्डा आई का डिटर्मिनेंट कितना आया। जैसे इसका डिटर्मिनेंट जीरो आता तो आप बोलते कि जो रैंक होगा वो लेस देन थ्री होगा। रैंक वन तो हो नहीं सकता क्योंकि रैंक जीरो तो हो नहीं सकता, तो रैंक लेस देन थ्री होगा। लेस देन थ्री में दो पॉसिबिलिटी है, रैंक की टू, रैंक की वन। सर जीरो क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि नल मैट्रिक्स नहीं है। अब रैंक इक्वल टू आपके पास टू आपके पास हो सकता है अगर टू क्रॉस टू का कोई भी माइनस जीरो ना हो, और अगर all minus two cross two के all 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 minors of two cross two are zero, अगर पूरे के पूरे माइनस अगर टू क्रॉस टू के जीरो तो रैंक वन ही होता है। ये देखो किसी भी टू क्रॉस टू को देख लो, इतना बेहतरीन पढ़ा चुका हूं मैं इसको, देखो यहाँ देखो सर माइनस बारह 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 आठ आठ आठ, सर बारह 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 आठ आठ आठ, देखो ना किसी को भी देखो, यस सर, या फिर आप ये देख लो तो सर रैंक वन आ गया। अच्छा पी मैट्रिक्स में अगर मैं पी माइनस लैम्डा आई का रैंक वन आ गया, इसका GM कितना निकलेगा? अच्छा इसका पी मैट्रिक्स का GM अगर आप निकाल रहे हो तो पी के लिए तो GMP निकाल रहे हैं अपन, GMP लिख लूं मैं पी मैट्रिक्स के लिए, हाँ सर थ्री माइनस आर कितना था, आर वन था सर, तो GM कितना आया पी मैट्रिक्स का टू सर, AM कितना था टू। अच्छा पी मैट्रिक्स के लिए AMP और GMP, तो AMP और GMP का कोई इशू नहीं है, यस सर। इसका मतलब है कि पी मैट्रिक्स के लिए अगर मैं बोलूं कि पी मैट्रिक्स जो दिया था, पी मैट्रिक्स इसके लिए AMP P AMP two था, हाँ, और GMP कितना आया सर, GMP भी टू आया यार, फिर तो ये दोनों बराबर आ गए, हाँ इनका दोनों का ये पी मतलब पी मैट्रिक्स, तो, तो सर डायगोनलाइजेबल होगा, बिल्कुल होगा, सही बात है। अच्छा अब क्यू मैट्रिक्स के लिए देखना पड़ेगा, हाँ क्यू मैट्रिक्स के लिए देखना पड़ेगा, लिख लेते यार क्यू मैट्रिक्स। तो थ्री क्रॉस थ्री था, बड़ा मैट्रिक्स था, three minus two two, three minus two two, हाँ four minus four six, four minus four six, two minus three five, two minus three five, ये दिया आपके पास ये। अब सर ए एम तो इसका भी टू है, ए एम क्यू, अच्छा दो आइगन वैल्यू तो सेम ही है, तो ए एम क्यू तो टू ही है। अब मेरे को जी एम क्यू देखना है, तो मैं जी एम क्यू अगर मैट्रिक्स का देख रहा हूँ तो क्या होगा सर, एन माइनस आर, हाँ बिल्कुल एन माइनस आर, एन कितना है थ्री है और आर आप निकालने जा रहे हो, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँ कि Q minus lambda I, lambda की वैल्यू कितना है वन है sir, Q minus lambda I का सीधे ही डिटर्मिनेंट अगर मैं निकालने पहुंच जाऊँ तो सर वन माइनस करता हूँ सर, थ्री माइनस किया तो सर टू आ गया, हाँ माइनस टू और टू सर, ठीक है। ये फोर माइनस फोर में से वन माइनस किए तो माइनस फाइव सर, और ये सिक्स, फिर ये टू, ये माइनस थ्री और फाइव में से माइनस वन किए तो फोर सर।
ये देखो इसका डिटर्मिनेंट निकाल लो आप, या फिर आपको डिटर्मिनेंट नहीं निकालना तो डिपेंडेंसी जल्दी दिखना चाहिए। आप अगर ध्यान से देखोगे तो आर टू की value R one plus R three के बराबर है, देखो जरा सही, तो जल्दी से दिखेगा नहीं मेरे को सर एग्जाम में, तो फिर डिटर्मिनेंट निकालना पड़ेगा। और सर और क्या कर लोगे, और कोई तरीका थोड़ी है, या तो डिपेंडेंसी दिख गई। अच्छा जैसे ही डिपेंडेंसी दिख गई तो आपको पता चल गया कि इसका डिटर्मिनेंट जीरो है। कैसे लिख लिया? अरे डिपेंडेंसी दिख गई इसलिए डिटर्मिनेंट जीरो लिख लिया। किसी भी टू क्रॉस टू का अगर मैं देखने जाऊं, ये टू क्रॉस टू का जीरो है क्या? दस है या आठ है तो कहाँ जीरो होगा? माइनस टेन प्लस एट है तो नहीं है। इसका मतलब इसका रैंक कितना आ गया? अच्छा इसका रैंक कितना आ गया, इस मैट्रिक्स का रैंक कितना आ गया? रैंक सर एक कम सर, डिटर्मिनेंट जीरो है तो सर रैंक टू या वन होगा। वन तब होता जब टू क्रॉस टू के पूरे माइनस जीरो होते, या फिर एक से ज्यादा रोज को मैं जीरो कर लेता, एक ही रो जीरो कर सकता हूं मैं, तो रैंक की वैल्यू टू है सर। अच्छा रैंक की वैल्यू अगर टू है तो फिर जी एम क्यू कितना आ गया? अच्छा जी एम क्यू की value sir three minus two sir, तो कितना हो गया वन। अच्छा जी ए एम क्यू कितना था? इसका एल्जेब्रिक मल्टीप्लिसिटी टू था, बट ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी कितना आया? वन आया। तो A M Q not equal to G M Q आ रहा है, तो क्यू मैट्रिक्स के लिए ए एम और जी एम सेम नहीं आ रहे, ए एम और जी एम सेम नहीं आ रहे। ओके, और अब ए एम और जी एम सेम नहीं आ रहे हैं, इसका मतलब क्या हो गया सर? इसका मतलब ये हो गया कि ये जो मैट्रिक्स है ये डायगोनलाइजेबल नहीं है, ये जो मैट्रिक्स है वो डायगोनलाइजेबल नहीं है। तो पी मैट्रिक्स डायगोनलाइजेबल था, तो अब ये ऑप्शन है आपके पास, तो पी इज डायगोनलाइजेबल और Q is not, C answer था एग्जाम में। ऐसे क्वेश्चन तो सबसे बनेंगे नहीं, अगर किसी को नहीं आता है तो कुछ ना कुछ करेगा वो, कुछ भी कुछ करेगा, समझ रहे हो। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि इतना बेहतरीन आना चाहिए। तो मेरे को लगता है मैं पूरी बातों को पूरा चीज कवर कर दिया। लोग थ्री क्रॉस थ्री से डरते हैं, ठीक है, मैं ट्राई किया कि पूरी बातें कर लूं। इसलिए बोला जाता है आपके पास कि डायगोनलाइजेबल एक मैट्रिक्स है, उसके लिए matrix must have n linearly independent eigen values. This is because of a matrix has n linearly independent eigen values होगा आपके पास। अगर एन इंडिपेंडेंट आइगन वैल्यूज अगर आपके पास है, डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज बोल सकते हैं आपके पास, then this surely an n linearly independent eigen vectors होगा। इंडिपेंडेंट आइगन वैल्यूज लिखने की जरूरत नहीं होती, independent eigen values, distinct eigen values बोलना ही ज्यादा बेटर कि ये n linearly independent eigen values, ये थोड़ा सा जमता नहीं है, ये बुक से ही लिया गया होगा। डिस्टिंक्ट बोलना सही है, आइगन वैल्यूज में टर्मोलॉजी ऐसा लिखना सही है, the n distinct eigen values है, तो फिर वो डायगोनलाइजेबल होता है, क्योंकि अगर ऐसा है तो मैट्रिक्स में n linearly independent eigen vectors होंगे, ये इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होंगे, ये क्लियर है। तो एन लीनियरली इंडिपेंडेंट अगर एन डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज होगा तो ये कंफर्म है कि उसमें एन डिस्टिंक्ट आपके पास आइगन वैल्यूज होगा, तो n linearly independent eigen vectors होंगे, ठीक है। Although the converse of this is not true, मतलब इसका अपोजिट नहीं हो सकता, मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज के कारण बनने वाले इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर्स होते हैं। तो n number of distinct eigen values का कंफर्म मतलब है कि n number of linearly independent eigen vectors, but n linearly independent eigen vectors का बिल्कुल मतलब ये नहीं है कि n डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज, क्योंकि रिपीटेड आइगन वैल्यूज में भी n number of n number of linearly independent eigen vectors बन सकते हैं। फिर से सुन लो, अगर n डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है तो उससे बनने वाले क्या होंगे, n number of independent eigen vectors. ये हंड्रेड परसेंट ट्रू है, but converse is not true. मतलब अगर n number of linearly independent eigen vectors है तो आप ये नहीं बोल सकते कि ये किसके कारण आया होगा। इसका मतलब है कि n linearly independent eigen vectors towards n distinct eigen values, ये नहीं बोल सकते आप। तो ये पहला वाला सही है कि distinct eigen values create the independent eigen vectors, but independent eigen vectors create the distinct eigen value. No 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 no, reverse is not true, reverse is not true. मतलब repeated eigen values can also create the independent eigen vectors. इसलिए तो GM का कंसेप्ट इतना इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट है। ओके, ध्यान रखिएगा। इसका मतलब है कि n डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू क्या मिलेगा इससे sir, n independent eigen vector, बिल्कुल ट्रू, हाँ ट्रू, ये तो क्लियर बात है। दूसरी बात क्या है सर, दूसरी बात ये है, क्या दूसरी बात कि sir n linearly independent eigen vectors अगर है तो क्या मिलेगा सर, दो पॉसिबिलिटी है सर, दो पॉसिबिलिटी है। मतलब ये हो सकता है कि n डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू मिल जाए, हाँ हो सकता है आइगन वैल्यूज मिल जाए, या रिपीटेड आइगन वैल्यूज भी हो सकते हैं, रिपीटेड आइगन वैल्यूज भी हो सकते हैं। इसलिए लिखा था कि कन्वर्स इज नॉट ट्रू, मतलब डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यूज है, इसका मतलब कंफर्म है कि n linearly independent eigen vectors, ये कंफर्म है। लेकिन अगर n linearly independent eigen vectors तो there are two possibility, repeated eigen values भी हो सकती है और n number of distinct eigen values भी हो सकते हैं। यस, एकदम क्लियर कंसेप्ट रहना चाहिए। ये दो क्वेश्चन तो मैं करवा चुका था पहले ही ऑलरेडी सॉल्व करके कि एक मॉडल मैट्रिक्स कैसे बनाया जा सकता है। एप्लीकेशन था हमारे पास, डायगोनलाइजेबल मैट्रिक्स का एप्लीकेशन था। ऐसा नहीं कि आपको इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व करना है, ये तो हम ऐसे सॉल्व कर लिए थे, x equal to lambda x से सॉल्व कर लिए थे, अगर आपको याद होगा अपनी कॉपी में तो। तो ये पूरा का पूरा कवर किया ये वाला टॉपिक। ये बहुत ही अच्छा कंसेप्ट था, बहुत अच्छा टॉपिक था, पूरा एफर्ट करना मेरे को पांच दिन लग गया इसको कनेक्ट करने में, सोचने में, समझने में और मिलाने में कि कब कौन सी बातों को कनेक्ट करना चाहिए। तो I hope कि पूरे यूट्यूब में इतने अच्छे तरीके से कोई नहीं दिया होगा, या किसी की किसी भी जगह पे नहीं होगा, किसी के नोट्स में नहीं होगा, पूरे यूट्यूब फैमिली में नहीं होगा। तो बड़े अच्छे से आप समझिएगा, इस तरीके से चीज़ों को करना पड़ता है, तो इसलिए मेहनत लग जाती है, ठीक है। तो लगभग लीनियर अलजेब्रा की पूरी बातें मैं कवर कर दिया लगभग। अब मैं जब कैलकुलस स्टार्ट करूंगा तब देखेंगे, ठीक है, ट्राई करूंगा उसको भी अच्छा बनाने की। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा टाइम लग रहा है मेरे को, लेकिन चीज़ें आपको अच्छी मिल रही है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। Okay, thank you. Comment section में जरूर बताइएगा आप कैसा लग रहा है आपको। Okay, thank you.